हाय एवरीवन, कैसे आप लोग? क्या मैं आपको दिख रही हूँ, क्या मैं आपको सुन रही हूँ? आप लोग एक बार कंफर्म कर देंगे तो मैं आप लोगों के साथ circulatory system, body fluids and circulation का रिवीजन शुरू कर दूंगी। हाय एवरीवन, हाय। कौन आया है आज क्लास में? फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन का रिवीजन शुरू कर दूंगी। हाय हाय एवरीवन, हाय। कौन आया है आज क्लास में? ओके, सो मैं प्रॉपरली दिख रही हूँ, लाइटिंग प्रॉपर है I guess. थोड़ा सा लाइटिंग और बेटर हो सकती है। ओके, बेटर ठीक है ये लाइटिंग है ना। ओके, हाय हाय एवरीवन। 2023 के बच्चे आए हैं आज यहाँ पे, क्योंकि 2023 का पेपर आने वाला है। सो, मुझे पता है तुम लोगों को डर बहुत लग रहा है और तुम लोगों को लग रहा है कि मैम रिवीजन कैसे होगा, कि सिलेबस ज़्यादा है, हमने पढ़ भी लिया है, काफ़ी सारे बच्चों ने ऑलमोस्ट काफ़ी काफ़ी पढ़ लिया है, ऑलमोस्ट सारा सारा भी पढ़ लिया है बहुत सारे बच्चों ने। जैसे मैं अब ऑफलाइन के बच्चों की तैयारी से अंदाज़ा लगाती हूँ, जैसे अब जो मेरे ऑफलाइन वाले बच्चे हैं वो कह रहे हैं मैम हमने पढ़ लिया है एक बार, अब रिवीजन हम लोगों को कैसे करनी है, क्विक रिवीजन कैसे करनी है, तो हम लोग उसका सोल्यूशन करेंगे अब यूट्यूब पे। ठीक है, हमारे पास जितना भी टाइम बचा है, 20 दिन से थोड़े ज़्यादा बचे हैं, कैसे हम लोग यूट्यूब को यूज़ करके मैक्सिमम रिवीजन कर सकते हैं, क्विक रिवीजन्स कर सकते हैं, जो हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है उसको हम कैसे याद कर सकते हैं, उसके बारे में हम लोग कोशिश करेंगे। हेलो एवरीवन, हाय। हाँ, और बहुत सारे बच्चे मुझे ऑफलाइन में मिलते हैं जब मैं चंडीगढ़ के ऑफलाइन सेंटर में पढ़ाने जाती हूँ, तो वो कहते हैं मैम आपके न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के पता नहीं 17 लेक्चर हैं, पता नहीं कितने हैं, अब मैं उस 17 लेक्चर से कैसे रिवाइज़ कराऊँ, क्योंकि ह्यूमन फिजियोलॉजी के बहुत सारे लेक्चर्स के आपके वन शॉट नहीं पढ़ा हुआ। तो भैया वन शॉट नहीं पढ़ा हुआ तो अब मैं मैं 17 लेक्चर्स तो नहीं लगा सकता टू एक्स पे करके, तो मैं सोची हूँ ह्यूमन फिजियोलॉजी में जितने मैक्सिमम हो सके आपको थोड़ा थोड़ा मैं वन शॉट करा दूँ, आपका रिवीजन हो जाए बढ़िया तरीके से उस चैप्टर का, आप एक ही लेक्चर में कभी आपको रिकॉर्डिंग भी देखना हो तो आप इजीली उसको रिवाइज कर सको लेक्चर को। तो पहला जो मैंने टॉपिक लिया है वो है body fluids and circulation. ठीक है, इसको अगर तुम ध्यान से देख लोगे लेक्चर को तो तुम्हारा ऑलमोस्ट पूरा लाइन बाय लाइन रिवाइज हो जाएगा एनसीईआरटी से। Plus but understand that this is not a substitution for NCERT. NCERT मैंने अभी एक एक लाइन पढ़ के आज ये नोट्स बनाए हैं, ठीक है, फिर भी एनसीईआरटी पढ़ने की कोशिश करनी है, फिर भी एनसीईआरटी पढ़नी है, क्योंकि एनसीईआरटी में कभी कोई ऐसी चीज़ लिखी होती है जैसे एजर्शन रीजन या स्टेटमेंट 1 2 का क्वेश्चन आ जाता है, तो आप लोगों ने एनसीईआरटी को नहीं मिस करना है, लेकिन ये बहुत बहुत बढ़िया रहेगा अगर आप इसको ध्यान से सुन लोगे, आपका बढ़िया तरीके से रिवीजन हो जाएगा। हाय हाय बेटा, हाय, आइए शुरू करते हैं। सो, uh, मेरा ऑडियो वीडियो सही आ रहा है, let's start.
जो 2024 के बच्चे हैं, आ, 2024 के बच्चों के लिए मैं बहुत बड़ा सरप्राइज़ लेके आने वाली हूँ। कैसे 2024 के बच्चे मेरा बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जो अब 2024 के लिए शुरू होगा, दो 2025 के लिए शुरू होगा, आप कैसे ज्वाइन कर सकते हो बहुत ही कम प्राइस पे ऑनलाइन बैच को। ऑफलाइन बैच मोस्ट प्रोबेबली मेरा चंडीगढ़ सेंटर में शुरू होगा, वो अभी कंफर्म नहीं है, बट ऑनलाइन बैच मेरा कब शुरू होगा, कितने चार्जेस रहेंगे उसके, उसमें क्या सिर्फ मेरा बैच होगा या किसी और टीचर के साथ होगा, किस तरीके से होगा, उसका इन्फॉर्मेशन आपको पूरा मिल जाएगा कुछ ही दिनों के अंदर। आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं अनअकैडमी प्लस का इस वक्त, यदि आप सारे बैचेस को अवेल करना चाहते हो तो। अगर आप मेरा बैच भी अवेल करना चाहते हो, आप मे बी सीप मैम का भी अवेल करना चाहते हो, मे बी गरिमा मैम का भी अवेल करना चाहते हो, महेंद्र सर का भी अवेल करना चाहते हो, जितने हमारे पास प्लस के एजुकेटर्स हैं सबका अवेल करना चाहते हो, तो आपको प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना है। अगर आप किसी इंडिविजुअल टीचर का बैच अवेल करना चाहते हो तो आपको स्टोर से उस वो पर्टिकुलर बैच खरीदना है। अभी आपके पास 20% ऑफ चल रहा है। अरे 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 कहाँ भाग गया। अभी आपके पास फ्लैट 20% ऑफ चल रहा है सभी NEET UG सब्सक्रिप्शंस पे, तो अभी आप इसको अवेल कर सकते हैं। जैसे कि अभी आपको एक साल का सब्सक्रिप्शन सिर्फ आपको तीस हज़ार थ्री नाइन्टी नाइन पे पड़ रहा है और दो साल का सब्सक्रिप्शन पचास हज़ार इक्यावन हज़ार की बजाय सिर्फ चालीस हज़ार सेवन नाइन्टी नाइन का पड़ रहा है। तो अभी आप एक ऐसा मौका है जब आप पूरे टीचर्स का बैचेस को अवेल कर सकते हैं। बाकी आपकी समझ है, आपकी परख है, आपको किससे पढ़ना है, सभी का आपको बैचेस चाहिए या आप किसी एक पर्टिकुलर बैच में पढ़ना चाहते हो, दैट इज़ योर डिसीजन. आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेने के लिए, किसी भी बैच का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए डिस्काउंट के लिए कोड यूज़ कर सकते हैं आर आई टी यू. इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा वो जो उस वक्त पे अवेलेबल होगा। ये I don't know दो, दो हज़ार तेईस वाले बच्चे दे रहे हैं नहीं, आपको देना था भैया। ये ये बड़ा अच्छा पेपर है यार, मैंने खुद इसका भी पेपर देखा, मैंने नहीं पेपर बनाया, बट ए I am T इसमें क्या है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी बिल्कुल जैसे neet का पैटर्न होता है ना, बिल्कुल वैसे बना के दिया हुआ है पेपर आपको, और आप ऑनलाइन भी इसको अटेम्प्ट कर सकते हो और जीरो रुपीज़ है, एक भी रुपया नहीं लगता आपका, ठीक है। तो ये तभी लिखा हुआ है कि भैया सात बार आप अटेम्प्ट करके जाओ neet, neet देने से पहले। तो मुझे लगा था कहीं बाहर से ना डाला हो कुछ नहीं, फिर मैंने अपने सेंटर से एक पेपर लिया था, इट्स अ ब्यूटीफुल पेपर, मतलब मुश्किल है पेपर, नो डाउट मुश्किल है, बट एनसीईआरटी से है, घुमा घुमा के एनसीईआरटी में से। So you should attempt this paper if you are not attempting. इसके लिए भी आप कोड आर आई टी यू डालेंगे, पैसे लगेंगे नहीं इसके, आपके एक रुपया भी नहीं लगेगा, ये स्कैनर स्कैन कर सकते हैं आप। उसी प्रकार से हमारे बहुत सारे बैचेज आ रहे हैं, जैसे शौर्य बैच आ रहा है, हमारे ये जो फेमस हमारे चार टीचर्स हैं, आप उन ये वाला स्कैनर स्कैन करके सिर्फ आप इनका बैच ले सकते हैं, ठीक है। वही डिस्काउंट के लिए आप कोड लगा सकते हैं आर आई टी यू या आप जो भी चाहो।
उसी तरीके से ये बैच आ रहा है 2025 के लिए। अगर आपको सिर्फ ये बैच लेना है तो इन्हीं टीचर का 2025 का बैच है ये, जो आपको आ, ये वाला, सॉरी ये वाला जो पंद्रह हज़ार नाइन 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 में मिलेगा, दो साल का बैच, और एक साल का बैच मिलेगा आपको ग्यारह हज़ार नाइन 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 में। तो आप इनके इंडिविजुअल कोर्सेज भी खरीद सकते हैं, मतलब उस कोर्स में चारों टीचर्स पढ़ा रहे हैं इस तरीके से। तो बस आपको स्कैनर करना है, कोड डालना है और पेमेंट करनी है और बैचेस आप लगाना शुरू कर सकते हो। इसी प्रकार से ये हमारे फेमस टीचर्स हैं, इनका अलग बैच चल रहा है, 2024 के लिए अलग बैच, 2025 के लिए अलग बैच। तो आप स्टोर से इनके बैचेस खरीद सकते हो, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। आओ, body fluid and circulation. इस चैप्टर के बेसिकली तीन पार्ट्स हैं। पहला ब्लड, दूसरा circulatory system in humans obviously, and then तीसरा डिसऑर्डर। ब्लड के आगे फिर से तीन पार्ट्स हैं। पहले ब्लड का कॉम्पोजिशन, ब्लड में क्या-क्या होता है, देन ब्लड ग्रुप्स और आरएच फैक्टर क्या होता है और उस पर क्वेश्चन, क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं वो हम बात करेंगे। तीसरा ब्लड कोएगुलेशन, ठीक है। सो ये पहला पार्ट है, ये हम खत्म कर लेते हैं। फिर हम आएंगे सर्कुलेटरी सिस्टम पे। सर्कुलेटरी सिस्टम में हम पढ़ेंगे अलग-अलग प्रकार के सर्कुलेटरी पाथवेज कौन से होते हैं और ह्यूमन हार्ट के बारे में पढ़ेंगे। ह्यूमन हार्ट में हम ह्यूमन हार्ट का स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, कार्डियक साइकिल पढ़ेंगे, उसकी रेगुलेशन पढ़ेंगे, ईसीजी पढ़ेंगे और फिर हम डिसऑर्डर्स पढ़ेंगे। तो ये वाला पार्ट भूल जाओ, अभी सिर्फ ब्लड पे आ जाओ। तो पहला टॉपिक जो अपने को पढ़ना है और याद करना है वो है कॉम्पोजिशन ऑफ ब्लड। ब्लड की कॉम्पोजिशन अगर तुम देखो, पहले ब्लड के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। पहली बात तो ये कनेक्टिव टिश्यू है। अगर ये कनेक्टिव टिश्यू है तो इसका ओरिजिन मीजोडर्मल है, क्योंकि सारे कनेक्टिव टिश्यू का ओरिजिन मीजोडर्मल है। दूसरी बात, कनेक्टिव टिश्यू में फाइबर्स होते हैं कोलेजन और इलास्टिन के। ब्लड एंड लिम्फ ऐसे कनेक्टिव टिश्यू होते हैं जिनमें फाइबर्स नहीं होता, तो इसकी मैट्रिक्स में no fibres. Most commonly used body fluid for transport of substances. Most common क्यों बोला है मैंने? क्या और भी कोई बॉडी फ्लूइड होता है? लिम्फ होता है। लिम्फ भी ट्रांसपोर्ट ऑफ सब्सटेंसेस के लिए यूज होता है, लेकिन ब्लड जो है वो मोस्ट कॉमन है। हमारे जैसे हायर वर्टिब्रेट ऑर्गेनिजम्स में ब्लड मोस्ट कॉमन है। Lymph is also used but it is not that common. Blood is a connective tissue, उसकी जो मैट्रिक्स है वो फ्लूइड है, so it's a fluid connective tissue, लेकिन कनेक्टिव टिश्यू की तरह इसमें फाइबर्स नहीं होते। ये तीन चार पॉइंट से क्वेश्चंस आ सकते हैं neet में। It's a special connective tissue with fluid matrix and formed elements. Matrix होता है और उसमें फॉर्म्ड एलिमेंट्स यानी सेल्स या सेल्स के पार्ट्स पड़े होते हैं, ठीक है। अब कॉम्पोजिशन ऑफ ब्लड की बात करते हैं। ब्लड में एक तो लिक्विड होता है, उसको हम बोलते हैं ब्लड प्लाज्मा। एक सेल्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं फॉर्म्ड एलिमेंट्स। जो प्लाज्मा होता है वो किस कलर का दिया हुआ है एनसीईआरटी में? स्ट्रॉ कलर का। जिस कलर का मेरा पेन है ना, उस कलर का दिया हुआ है, स्ट्रॉ कलर का, हल्का येलोइश, और विस्कस दिया हुआ है। विस्कस मतलब पतला नहीं है, ये गाढ़ा है, जैसे हनी विस्कस होता है, पानी थोड़ा कम गाढ़ा होता है, हनी शहद थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा होता है, तो viscous, straw coloured viscous fluid है ये। कितना परसेंट है? 55% ऑफ ब्लड है। जो फॉर्म्ड एलिमेंट्स हैं वो सिर्फ 45% है, ठीक है। प्लाज्मा का मेजॉरिटी पार्ट पानी है, 92% वाटर है और 6 टू 8% इसमें प्रोटीन्स हैं। साथ में इसके आयन्स होता है प्लाज्मा में, जो मैंने यहाँ पे नहीं लिखे, जैसे कि सोडियम आयन हो गया, पोटेशियम आयन हो गया, क्लोराइड हो गया, ये सारे आयन्स, बाइकार्बोनेट आयन हो गया, ये सारे आयन्स घूम रहे हैं प्लाज्मा में। साथ में ही भैया ग्लूकोज है हमारा, खाने से एब्जॉर्ब होके, डाइजेस्ट होने के बाद एब्जॉर्ब होके ब्लड में है, तो ग्लूकोज आपके प्लाज्मा में घूम रहा है, ठीक है। कुछ अमाइनो एसिड्स आपके प्लाज्मा में घूम सकते हैं, ऐसे बड़ी सारी चीज़ें आपके ट्रांजिट में है बॉडी में, कुछ लिपिड्स आपके ब्लड में घूम रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपके प्लाज्मा में तो घूम रही हैं। ग्लूकोज हो गया, अमाइनो एसिड हो गया, लिपिड हो गया, ये सब प्लाज्मा में घूम रहा है। हालांकि जो लिपिड होते हैं वो एब्जॉर्ब लिम्फ में होते हैं, लैक्टियल में होते हैं, लेकिन लिम्फ भी तो अल्टीमेटली ब्लड में ही ड्रेन करता है, तो वो लिपिड जो लिम्फ, लिम्फ में एब्जॉर्ब हुए होते हैं ना, तो वो अल्टीमेटली ब्लड में ही जाके ड्रेन कर जाते हैं। सो ये सारी चीज़ें तुमको मिलेंगी, प्लस कुछ आयंस मिलेंगे, वाटर मिलेगा मेजॉरिटी, और प्रोटीन्स मिलेंगे 6 टू 8%। तीन प्रोटीन मिलेंगे, कौन कौन से? Fibrinogen, globulin, albumin. Fibrinogen clotting में हेल्प करता है, अगर आपको कहीं कट लग जाए ब्लड क्लॉटिंग में फाइब्रिनोजन हेल्प करेगा। ऑफ कोर्स और भी बहुत सारे प्रोटीन्स होते हैं ब्लड में जो क्लॉटिंग में हेल्प करते हैं, लेकिन फाइब्रिनोजन उनमें मेन है। ये सारे प्रोटीन्स जो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प कर रहे हैं, ये कहाँ बनते हैं? ये लिवर में बनते हैं, और लिवर में ये इनएक्टिव फॉर्म में बनते हैं। किस विटामिन की प्रेजेंस में बनते हैं? विटामिन के की प्रेजेंस में बनते हैं, इसलिए विटामिन के बहुत ज़रूरी है ब्लड क्लॉटिंग के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है ग्लोबुलिन। जो तुम्हारे ब्लड प्लाज्मा में हम कहते हैं ना एंटीबॉडीज घूम रही हैं, बैक्टीरिया के अगेंस्ट बनी हुई एंटीबॉडीज घूम रही हैं, दे आर गामा ग्लोबुलिन्स। तो ग्लोबुलिन्स आर बेसिकली एंटीबॉडीज, तो हमारी बॉडी के डिफेंस मैकेनिज्म में काम आती होती हैं। एंटीबॉडीज हमेशा प्लाज्मा में होती है ना, जो एंटीजन होते हैं वो सेल के ऊपर होते हैं, जैसे आरबीसी के ऊपर एंटीजन होता है, ए एंटीजन बी एंटीजन, ठीक है, लेकिन एंटीबॉडीज हमेशा प्लाज्मा में घूम रही है, तो वो एंटीबॉडीज होती हैं ग्लोबुलिन्स। एल्ब्यूमिन ब्लड का ऑस्मोटिक प्रेशर मेंटेन करता है। ये तीनों का फंक्शन आपको आना चाहिए। इधर आ जाओ, फॉर्म्ड एलिमेंट्स में हमारे पास जो मैक्सिमम होते हैं वो होते हैं रेड ब्लड सेल या इरिथ्रोसाइट, जो कि 5 टू 5.5 मिलियन पर एम एम क्यूब है बेटा, ये पूरे ब्लड का नहीं है, एक एम एम क्यूब ऑफ ब्लड लोगे उसमें 5 टू 5.5 मिलियन है, ठीक है। फिर डब्ल्यूबीसी या वाइट ब्लड सेल या ल्यूकोसाइट, वाइट क्यों बोलते हैं इनको? क्योंकि रेड नहीं होते, रेड होता है आरबीसी। क्यों होता है रेड? क्योंकि इसमें हीमोग्लोबिन कलर का, रेड कलर का पिगमेंट पड़ा होता है, इसमें हीमोग्लोबिन होता नहीं। तो डब्ल्यूबीसी होते हैं सबसे कम यही होते हैं, 6 से 8 हज़ार प्रति M M cube, short lived होते हैं बेचारे, ठीक है, इनकी लाइफ फिर भी ठीक होती है, 120 डेज होती है।
ये प्लेटलेट्स होते हैं, प्लेटलेट सेल नहीं होते, सेल के टुकड़े होते हैं। मीगा कैरियोसाइट नाम का सेल बनता है बोन मैरो के अंदर, वो मीगा कैरियोसाइट के टुकड़े होते हैं प्लेटलेट्स, और ये कितने होते हैं, डेढ़ लाख से 3.5 लाख प्रति एम एम क्यूब। इनको थ्रोम्बोसाइट्स भी बोलते हैं और ये ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करते हैं। तो बेसिकली आरबीसी गैशियस ट्रांसपोर्ट में हेल्प कर रहा है, ठीक है। डब्ल्यूबीसी आपका डिफेंस में हेल्प कर रहा है, इम्यून सिस्टम में, और प्लेटलेट आपका क्लॉटिंग में हेल्प कर रहा है, ठीक है। अगर ब्लड में से फॉर्म्ड एलिमेंट्स निकाल दूं तो प्लाज्मा बच जाएगा। अगर प्लाज्मा में से क्लॉटिंग प्रोटीन्स निकाल दूं मैं, क्लॉटिंग फैक्टर्स निकाल दूं तो सीरम बच जाएगा। ये ध्यान रखेंगे, सीरम क्लॉट नहीं करता, क्यों? Because plasma minus clotting factor is serum, इसको ध्यान रखेंगे। ये हो गई ब्लड की कॉम्पोजिशन। अब फॉर्म्ड एलिमेंट्स के बारे में थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं। पहला फॉर्म्ड एलिमेंट है हमारा, आरबीसी के बारे में बात हो रही है, आरबीसी नाम तो लिखा नहीं, रेड ब्लड सेल या इरिथ्रोसाइट भी बोलते हैं। Most abundant 99% I think of all blood cells जो हैं वो आरबीसीज ही होते हैं। Most abundant of all blood cells ध्यान रखना है। Formed in red bone marrow, बेटा all blood cells are formed in red bone marrow, फर्क ही नहीं पड़ता डब्ल्यूबीसी पूछ रहा है, प्लेटलेट पूछ रहा है या आरबीसी पूछ रहा है, सब कुछ तो बोन मैरो में ही बन रहा है, रेड बोन मैरो में, येलो में नहीं। बाई कनकेव शेप माने इधर से भी कनकेव इधर से भी कनकेव, ऐसा बाई कनकेव शेप होता है। ई न्यूक्लिएट, न्यूक्लियस नहीं होता, ये जब मैच्योर हो रहा होता है तो ये अपना न्यूक्लियस थूक के बाहर फेंक देता है, ई न्यूक्लिएट कंडीशन। इसमें एरोबिक रेस्पिरेशन होती है, एनएरोबिक रेस्पिरेशन होती है, ठीक है। अब यार तू गैसियस तो ट्रांसपोर्ट कर रहा है, तू गैस ही अगर अपनी रेस्पिरेशन में यूज कर लेगा तो गलत है ना, बिल्ली को दूध की रखवाली करने के लिए थोड़े रखेंगे। सो एनएरोबिक रेस्पिरेशन करता है, पर क्या ये डेड सेल है? क्योंकि इसके पास न्यूक्लियस ही नहीं है, क्या ये डेड सेल है? नहीं बेटा, इट इज अ अलाइव या लाइव सेल, ठीक है जी। बिना न्यूक्लियस के लिए के बाद भी जिंदा है, साइटोप्लाज्म तो है ना इसके पास, डेड होने के लिए साइटोप्लाज्म भी खत्म करना पड़ता है, साइटोप्लाज्म तो है, सारे इसमें मेटाबॉलिक रिएक्शंस हो रहे हैं बहुत सारे, ठीक है। तो ये लाइव है, बस न्यूक्लियस नहीं है। एनारोबिक रेस्पिरेशन, ठीक है। इसके अंदर हीमोग्लोबिन नाम का एक कॉम्प्लेक्स प्रोटीन होता है। प्रोटीन क्यों? क्योंकि इसमें प्रोटीनेशियस चेन होती है। हीमोग्लोबिन में चार प्रोटीनेशियस चेन होती है, दो अल्फा अल्फा ग्लोबिन चेन्स और दो बीटा ग्लोबिन चेन्स, ठीक है। बाकी इसमें चार हीम पार्ट होते हैं, जो मैंने गोले बनाए हैं बेसिकली हीम पार्ट है, हीम पार्ट है। हीम पार्ट में आयरन पड़ा होता है, आयरन कंटेनिंग हीम पार्ट होता है और एफ ई टू पॉजिटिव की फॉर्म में होता है। ये रेड कलर का होता है, जिसकी वजह से आरबीसी रेड कलर के होते हैं। ये ना तो डब्ल्यूबीसी में मिलता, ना ये प्लेटलेट में मिलता है, इसलिए वो कलरलेस होते होते हैं, ठीक है।
देन 12 से 16 ग्राम ऑफ हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है 100 एम एल ऑफ ब्लड में, ठीक है, ये ध्यान रखना है। हम बोलते हैं ना मेरा हीमोग्लोबिन कितना हो गया, 9 ग्राम रह गया, 10 ग्राम रह गया, बहुत कम हो गया, वो यही है। 12 से 16 नॉर्मल होता है in 100 M L of blood for, and it is used in transport of gases. आप रेस्पिरेशन में पढ़ते हो, रेस्पिरेशन वाले चैप्टर में पढ़ते हो। एवरेज लाइफ स्पैन 120 दिन। बनता कहाँ पे है? आरबीएम। मरता कहाँ पे है? स्प्लीन में। स्प्लीन को क्या बोलते हैं? Graveyard of RBC. लेकिन स्प्लीन में कुछ आरबीसी स्टोर भी होते हैं, सो ये स्टोर हाउस ऑफ आरबीसी भी होता है। ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी भी है और स्टोर हाउस भी है। आरबीएम में बन के यहाँ पे स्टोर भी हो जाते होते हैं कुछ आरबीसी। अब डब्ल्यूबीसी पे आ जाओ। डब्ल्यूबीसीज कलरलेस, नो हीमोग्लोबिन, न्यूक्लियस, भैया इनके न्यूक्लियस बड़े अलग-अलग डिजाइन के होते हैं, ठीक है, तो न्यूक्लिएट तो ये हैं ही हैं। जनरली शॉर्ट लिव्ड, ऐसा एनसीईआरटी में लिखा है, आपको ध्यान रखना है। ये दो प्रकार के होते हैं, ग्रेन्युलोसाइट, अगर इनके साइटोप्लाज्म में ऐसे ग्रेन्यूल्स हैं तो ग्रेन्युलोसाइट, अगर इनका साइटोप्लाज्म में कोई ग्रेन्यूल नहीं है ए ग्रेन्युलोसाइट। अगर हम बात करेंगे ग्रेन्युलोसाइट की तो वो तीन प्रकार के हैं, याद रखने हैं, न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल, बेसोफिल। नाम है बेसिकली ये कौन सी डाई से स्टेन होते हैं। अगर आप बेसिक डाई से स्टेन होते हो, बेसिक डाई से ब्लूइश स्टेन हो जाते हैं आपके क्रिस्टल्स जो अंदर अंदर जो दाने हैं, तो आप बेसोफिल हो। अगर आप एसिडिक डाई से स्टेन हो रहे हो, अगर आपके जो दाने दाने हैं ना ग्रेन्यूल्स हैं वो एसिडिक डाई से स्ट्रेन होने हैं, स्टेन हो रहे हैं ना ऑरेंजिश ऑरेंजिश कलर के, तो आप इओसिनोफिल हो। अगर आपका जो ग्रेन्यूल्स हैं वो दोनों ही डाइज को फेंटली ले रहा है, इससे भी ज़्यादा स्टेन नहीं हो रहा है, इससे भी ज़्यादा स्टेन नहीं हो रहा, तो आप न्यूट्रोफिल हो, ठीक है। ये मोस्ट अबंडेंट डब्ल्यूबीसीज हैं, कितना 60 टू 65%, और ये फैगोसिटिक होते हैं, माने ये बैक्टीरिया को देखते ही खा जाते हैं। ये, ये बैक्टीरिया है, ये बैक्टीरिया में ऐसे सूडोपोडिया बना के ऐसे बैक्टीरिया को धर लेते हैं, एमीबॉइड मूवमेंट ऐसे शो करते हैं, ठीक है। एमीबॉइड मूवमेंट तो आई थिंक मैक्रोफेज शो करता है, मैक्रोफेज भी करता है, मोनोसाइट भी करता, अगले पेज पे मोनोसाइट भी करता है मैक्रो एमीबॉइड मूवमेंट शो, ये भी इसको धर लेते होते हैं, ठीक है, फैगोसिटिक है। देन सबसे कम भी एक ग्रेनुलोसाइट है बेसोफिल, इसको कैसे याद रखेंगे? बेस पे है बेटा ये, बेस मतलब बिल्कुल ही नीचे लगा दिया इसको तो बेचारे को, बिल्कुल बेस पे है, इसकी कॉन्सेंट्रेशन कितनी है? 0.5 टू 1%, बेसोफिल है ये, ठीक है। इसी को आगे जाके मास्ट सेल कहते हैं, सबसे कम अमाउंट में होता है, तीन केमिकल्स रिलीज करता है, कौन कौन से? Histamine, serotonin, heparin. Histamine और सेरोटोनिन का काम है इन्फ्लामेशन में, ये इन्फ्लामेशन है, इसमें हिस्टामिन का मेजर रोल है, लेकिन सेरोटोनिन का भी रोल होता होता है, ऐसे एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। Histamine and serotonin will help in inflammatory response. Heparin is a anti clotting agent, anti blood clot, ताकि ब्लड क्लॉट ना बने, मतलब खून बह रहा है तो ब्लड क्लॉट नहीं होना चाहिए ना, तो हेपरिन से नहीं होता। क्लियर? ये वाला डन। अब क्या बचा हमारे पास? इओसिनोफिल का रोल। बेटा इओसिनोफिल रोल, ए, का रोल होता है इट रेजिस्ट्स इन्फेक्शंस, इन्फेक्शंस में रोकने में हेल्प करता है। उससे भी बड़ा रोल होता है इट, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, रेजिस्ट्स पैरासिटिक इन्फेक्शन होना चाहिए। जैसे कोई पैरासाइट आ गया, टेप वॉर्म आ गया, राउंड वॉर्म आ गया, तो इनकी संख्या एकदम से ज़्यादा बढ़ जाती है और ये उस पैरासाइट के ना सरफेस पे जाके चिपक जाते हैं उसको मारने के लिए, ठीक है। And also associated with allergic reactions. ये तीनों का समझ, समझ में आ गया। इसको पीएमएनएल भी बोलते हैं, पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर ल्यूकोसाइट, क्योंकि इसके न्यूक्लियस का मॉर्फोलॉजी चेंज होता रहता है। इसमें सबसे ज़्यादा लोब्स होते हैं, पहले इसके न्यूक्लियस में तीन लोब्स होते हैं, फिर वो एज के साथ चार हो जाते हैं, फिर वो एज के साथ पांच हो जाते हैं, ऐसे लोब्स इसके बढ़ते जाते हैं, ठीक है। इओसिनोफिल का ऐसे होता है जैसे हेडफोन्स होते हैं ना, ऐसा न्यूक्लियस होता है, बाइलोब्ड होता है और पतली सी ऐसे तार सी से जुड़ा होता है। बेसोफिल भी बाइलोब्ड होता है, लेकिन थोड़ा सा इससे बेटर दिखता होता है ऐसा, ठीक है। ए ग्रेनुलोसाइट, मोनोसाइट जो आगे जाके मैक्रोफेजेस बन जाते हैं, ये बहुत ही खतरनाक फैगोसिटिक सेल्स है, बैक्टीरिया वगैरह को खा जाते हैं। एंड लिम्फोसाइट्स, मोनोसाइट्स का परसेंटेज नहीं लिखा है यहाँ पे, सिक्स टू एट परसेंट, और लिम्फोसाइट्स का परसेंटेज होता है ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव परसेंट। ये आपके एक्वायर्ड इम्यून रिस्पॉन्स में हेल्प करते हैं, ठीक है। याद करो जो आपका इनेट इम्यूनिटी होता है, ये सब इनेट इम्यूनिटी का पार्ट है, पीएमएनएल सेल्स इनेट इम्यूनिटी का पार्ट है, ठीक है। देन यहाँ पे आ, और कौन सा हो गया इनेट इम्यूनिटी का, मैक्रोफेजेस, मैक्रोफेजेस इनेट इम्यूनिटी का पार्ट है, ठीक है। लेकिन जब हम T and B and T lymphocyte की बात करते हैं, एक्वायर्ड इम्यूनिटी का पार्ट होता है वो। सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, जैसे लिम्फोसाइट दो प्रकार का होता है ना, T and B. T lymphocytes cell mediated immunity देती है जो कि रिस्पॉन्सिबल है ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए, है ना, ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ये क्वेश्चन आता होता है neet में बार बार कि बताओ ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, पीवाईक्यू है ये, कौन रिस्पॉन्सिबल है, cell mediated immunity. Cell mediated immunity किससे आती है, टी लिम्फोसाइट से। बी लिम्फोसाइट क्या करते हैं, they release antibodies in plasma, antibodies release करते हैं प्लाज्मा में बैक्टीरिया के अगेंस्ट, एंड एंड इन एंटीबॉडीज को बोलते हैं ह्यूमोरल इम्यूनिटी देती हैं ये, ह्यूमोरल इम्यूनिटी देती हैं ये, ठीक है जी। इस बात को आप ध्यान रख लेंगे। आगे आ जाओ, लास्ट है थ्रोम्बोसाइट्स। थ्रोम्बोसाइट्स क्या है? Cell fragments of megakaryocytes which are cells of RBM. Red bone marrow में कुछ सेल्स होते हैं मेगाकैरियोसाइट्स, उनके टुकड़े होते हैं। कोएगुलेशन या क्लॉटिंग ऑफ ब्लड में काम आते हैं। Reduction in platelet number will reduce will lead to clotting disorders. अगर प्लेटलेट कम हो जाए तो भैया ब्लड क्लॉट होना बंद हो जाएगा, जिससे कि एक्सेसिव लॉस ऑफ ब्लड हो सकता है आप लोगों को। अब आ जाओ ब्लड ग्रुप पे। अभी तक आप कॉम्पोजिशन ऑफ ब्लड कर पाए हो पूरी तरीके से डिटेल में। अब आप करो कि ब्लड ग्रुप्स कैसे बनते हैं। ब्लड ग्रुप्स आपके कितने प्रकार के होते हैं? A, B, A B and O. जिसका ब्लड ग्रुप ए है उसके आरबीसी पे क्या हो गया? सब सही है? आवाज सही आ रही है बेटा?
कोएगुलेशन या क्लॉटिंग ऑफ ब्लड में काम आते हैं। Reduction in platelet number will reduce will lead to clotting disorder.
सब सही है?
अगर प्लेटलेट कम हो जाए।
सब सही है बेटा? चलो फिर करें, आ जाओ, सुनो मेरी बात, फोकस करो, फोकस करो, फोकस करो, फोकस करो। अपने पास टाइम कम है, है ना, रिवीजन ज़्यादा करना है। सुनो, अगर तुम्हारा ए ब्लड ग्रुप है तो तुम्हारे आरबीसी के ऊपर उसके सरफेस पे ए एंटीजन लगे होंगे। अगर तुम्हारा बी ब्लड ग्रुप है तो तुम्हारे आरबीसी के सरफेस पे बी एंटीजन लगे होंगे। A and B antigens are totally different from each other. तो एक बार neet में क्वेश्चन आया था कि कि ए और बी जो है क्या वो सेम प्रकार की शुगर्स प्रोड्यूस करते हैं? नहीं बेटा, ये अलग अलग प्रकार की शुगर्स हैं। हालांकि सिर्फ शुगर नहीं है, ये बेसिकली ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं। तो ए जो एंटीजन है, ए ग्लाइकोप्रोटीन है, it is very different from B glycoprotein. तो ये अलग अलग प्रकार की शुगर प्रोड्यूस कर रहे हैं आरबीसी के ऊपर। जिसका ब्लड ग्रुप ए बी हो गया उसका आरबीसी के ऊपर ए और बी दोनों प्रकार का एंटीजन होगा, और जिसका ब्लड ग्रुप ओ हो गया उसका आरबीसी नंगा, गंजा, नो एंटीजन। अब ये तो आरबीसी की बात होगी। बच्चे कहाँ कंफ्यूज होते हैं? तुम कंफ्यूज होते हो प्लाज्मा में क्या है, ब्लड प्लाज्मा में कौन सी एंटीबॉडी तैर रही है। पहले तो बच्चे इस बात में कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैम एंटीजन कहाँ है, एंटीबॉडी कहाँ है। इतने बच्चे neet में ये क्वेश्चन करके गलत करके आते हैं। एंटीजन आरबीसी के ऊपर रखा हुआ है, उसके सरफेस पे है। एंटीबॉडीज छोटे छोटे प्रोटीन्स हैं जो कि आपके ब्लड प्लाज्मा में तैर रहे हैं, जो कि बी लिम्फोसाइट्स ने बनाए हैं। एंटीबॉडीज से ह्यूमोरल इम्यूनिटी आती है। ये वाली एंटीबॉडीज बेसिकली दूसरे ब्लड ग्रुप को एंटर नहीं करने देती ब्लड में, ठीक है। नाउ अगर आपके पास ए एंटीजन है तो आपके पास एंटी ए एंटीबॉडी कभी नहीं हो सकती। आप अपने ही एंटीजन के अगेंस्ट एंटीबॉडी नहीं बनाओगे, you will have anti B antibody. अगर आपके पास बी एंटीजन है तो कभी एंटी बी मत बनाना, आपके पास है एंटी ए एंटीबॉडी। अगर आपके पास दोनों ही हैं ए और बी, तो बेटा अपने पैर पे कुल्हाड़ी मत मारना, नो एंटीबॉडीज। एंटीबॉडी रखोगे क्यों? एंटी ए नहीं रख सकते, तुम्हारे पास ए एंटीजन है। एंटी बी एंटीबॉडी नहीं रख सकते क्योंकि तुम्हारे पास बी एंटीजन है। और ओ में तो बेटा कोई एंटीजन ही नहीं है, तो भर दो सारी antibodies, anti A antibody, anti B antibody, सब कुछ भर दो।
ठीक है, एक तो ये क्वेश्चन आ जाता है neet में कि कौन से ब्लड ग्रुप के आरबीसी पे कौन सा एंटीजन है और उसके प्लाज्मा में कौन सी एंटीबॉडीज हैं। देख लो, अपने अगेंस्ट नहीं बनानी। ए एंटीजन तो एंटी बी रखो यहाँ पे, बी एंटीजन तो एंटी ए रखो, ए और बी दोनों एंटीजन तो कुछ मत रखो, कोई एंटीजन नहीं तो दोनों रख लो। अगली बात, किसको कौन ब्लड दे सकता है? बेटा ओ सबको दे सकता है, ओ सबको दे सकता है, इसलिए ओ को यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। ए को ए दे सकता है बेटा, सेम ब्लड ग्रुप तो दे ही सकता है, ए को ए दे सकता है और ओ दे सकता है, बी को बी दे सकता है और ओ दे सकता है। ये तो सेम ही ब्लड ग्रुप हो गया, बी का बी, ए का ए, ओ ओ ओ तो हर जगह लिखना है आपने। ए बी को सब दे सकते हैं, इसमें सब है, ए ब्लड ग्रुप भी दे सकता है, बी ब्लड ग्रुप भी दे सकता है, ए बी तो दे ही सकता है क्योंकि तुम खुद ए बी हो, और ओ भी दे ही सकता है, इसलिए इसको यूनिवर्सल एक्सेप्टर बोलना है तुमने। A B is universal acceptor. अगर क्वेश्चन आ जाए ए बी पॉजिटिव और ए बी नेगेटिव में से कौन यूनिवर्सल एक्सेप्टर है, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो ध्यान रखेंगे। ये पूछ ले तुमसे, जैसे तुम्हें पता है ए बी, ए बी जो है यूनिवर्सल एक्सेप्टर है, ए बी पॉजिटिव या ए बी नेगेटिव, बेटा याद रखना ए बी पॉजिटिव जो है मतलब उसके पास आर एच एंटीजन भी है, ठीक है, उसके पास आर एच एंटीजन भी है, ठीक है, उसके पास सब कुछ है तो वो सब कुछ गेन भी कर सकता है। उसके पास ए एंटीजन भी है तो वो ए ब्लड ग्रुप भी गेन कर सकता है, उसके पास बी एंटीजन भी है तो वो बी ब्लड ग्रुप भी गेन कर सकता है, वो ए बी ब्लड ग्रुप भी गेन कर सकता है, उसके पास आर एच एंटीजन भी है। पॉजिटिव का मतलब यही होता है ना कि भैया उसके आरबीसी पे एक और एंटीजन लगा हुआ है, आर एच एंटीजन, तभी कहते हैं आर एच पॉजिटिव है ये। ए बी पॉजिटिव का मतलब होता है आर एच पॉजिटिव, ठीक है। तो उसके बाद आर एच एंटीजन भी है तो ये आर एच वालों से भी ले सकता है ब्लड ग्रुप। मतलब एक ए बी पॉजिटिव बंदा ए पॉजिटिव से भी ले सकता है, बी पॉजिटिव से भी ले सकता है, ए बी पॉजिटिव से भी ले सकता है, ए नेगेटिव से भी ले सकता है, बी नेगेटिव से ले सकता है, ए बी नेगेटिव से भी ले सकता है, ओ पॉजिटिव से भी ले सकता है, ओ नेगेटिव से भी ले सकता है। ये सब डोनर हो सकते हैं, ठीक है। आपको ऐसे याद रखना है, अगर आपके खुद के घर में कार नहीं है तो आपको कोई कार नहीं देगा बाहर से, ठीक है। अगर आपके पास कार है और कभी वो खराब हो गई तो आप अगर दूसरे बंदे के पास जाओगे, कहोगे भाई प्लीज़ मुझे कार दे दे, मेरी कार खराब हो गई है, तो वो खुशी-खुशी आपको अपनी कार दे देगा, ठीक है। ये तो तुमने दुनिया में भी देखा होगा, जो चीज़ ऑलरेडी अमीर लोगों की अमीर लोग हेल्प कर देते हैं, ठीक है, गरीब लोगों की बहुत मुश्किल से करते हैं, गरीब लोगों को कौन अपनी कार देता है। तो अगर आपके पास पहले से ही सब कुछ है तो सब आपको ब्लड देने के लिए तैयार हैं। आपके पास ए एंटीजन भी, आपके पास बी एंटीजन भी, आपके पास आर एच एंटीजन भी है, तो everybody can give you, everybody wants to give you blood, positive वाले भी, नेगेटिव वाले भी, सब।
बट जो चीज़ आपके पास नहीं है वो आपको ब्लड नहीं देगा। जैसे कि मान लो ए बी नेगेटिव की बात कर लूँ मैं, इसमें इसके पास खुद आर एच पॉजिटिव नहीं है, ये आर एच नेगेटिव है, तो क्या इसको आर एच पॉजिटिव देगा ब्लड? कहेगा मैं नहीं देता, तेरे पास खुद के पास कार नहीं है, तू मुझसे कार मांग रहा है। तो इसको कौन दे सकता है blood? A negative, B negative, A B negative, O negative. Negative वाला सिर्फ नेगेटिव वाले से ले सकता है, लेकिन पॉजिटिव वाला पॉजिटिव वाले से भी ले सकता है, नेगेटिव वाले से भी ले सकता है, क्योंकि नेगेटिव वाले तो इससे तो छोटे हुए ना, इसके पास तो नेगेटिव वालों के पास आर एच फैक्टर है नहीं, तो कहेंगे भाई साहब आपके पास तो आर एच फैक्टर है, आप प्लीज हमारा ब्लड ले लो। इसके पास सब कुछ है, ये कुछ ज्यादा ही you know सारे एंटीजन लेके बैठा है ये, तो ये सबसे अमीर है। जो सबसे अमीर है उसे तो सभी देना चाहते हैं बेटा, उसके सामने तो सारे गरीब हैं। तो जो नेगेटिव वाले हैं वो थोड़े गरीब हैं इससे, तो नेगेटिव वाले भी कहेंगे प्लीज हमारा ब्लड ले लो, प्लीज हमारा ब्लड ले लो, तो ये नेगेटिव वालों से ले सकता है, ठीक है। लेकिन अगर कोई नेगेटिव है वो पॉजिटिव वालों से नहीं ले सकता। ऐसे याद रखना है, हो जाएगा याद? बोलो बोलो बेटा, बता दो बेटा।
इसके पास तो नेगेटिव वालों के पास आर एच फैक्टर है नहीं।
आगे चले, आर एच ग्रुपिंग के बारे में बात कर लें बेटा। अभी सिमरदीप वो पूछ रही है मैम अगर ए ब्लड ग्रुप में ए बी वालों को देंगे तो क्या होगा? बेटा अभी जो रिवीजन सेशंस होते हैं वो लॉजिक के लिए नहीं होते हैं कि ऐसा क्यों है कि ए बी वालों को ए ब्लड ग्रुप कैसे दे सकता है या ए बी वालों को बी ब्लड ग्रुप कैसे दे सकता है। लॉजिक डिटेल्ड सेशंस के लिए है, ये याद करने के लिए है। This is quick revision. यहाँ हम लॉजिक नहीं बात कर सकते कि ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है, यहाँ तो बस ऐसा ही है, ठीक है। आ जाओ, अगर आप गलत ब्लड ग्रुप किसी को दे दो तो क्या होगा बेटा? होगा एग्लूटिनेशन ऑफ ब्लड हो जाएगा। एग्लूटिनेशन ऑफ ब्लड मतलब आरबीसी आपस में चिपक जाएँगे, ठीक है, और फिर आरबीसी बर्स्ट हो जाएँगे, सो आरबीसी डैमेज हो जाएँगे। ओके, आ जाओ आरएच ग्रुपिंग की बात करते हैं। आ जाओ आरएच ग्रुपिंग की बात करते हैं, दो मिनट। आरएच ग्रुपिंग की बात करते हैं, ध्यान से सुनेंगे। आरएच एंटीजन को आरएच एंटीजन क्यों बोलते हैं? Because this is the antigen which is similar to one present in rhesus monkey. Rhesus monkey में भी सिमिलर एंटीजन मिलता है, तो रीसस का आरएच उठा लिया हुआ है। Observed on RBCs of 80% of humans, मतलब 80% ह्यूमंस पॉजिटिव ब्लड ग्रुप रखते हैं, ठीक है। नाउ आर एच एंटीजन है तो आप आर एच पॉजिटिव हो, अगर आर एच एंटीजन नहीं है तो आप आर एच नेगेटिव हो। अब आगे मेरी बात सुनोगे, R H positive recipient can receive donated blood from R H positive and R H negative, जो मैंने अभी बताया। लेकिन R H negative can no, can receive only from R H negative, ये भी मैंने अभी बता दिया। अब आर एच में एक क्वेश्चन आता है इरिथ्रोब्लास्टोसिस ब्लास्टोसिस फिटालिस का। ये क्या क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे। ये कंडीशन सिर्फ तभी आती है जब मदर आर एच नेगेटिव हो। ध्यान रखो, आपकी अगर मदर पॉजिटिव हो गई ना तो इरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस का केस नहीं आ सकता। मदर नेगेटिव होनी चाहिए, ठीक है। उसका फीटस पॉजिटिव होना चाहिए। और फीटस पॉजिटिव क्यों होगा? क्योंकि उसका पापा जो है वो पॉजिटिव होगा, तभी फीटस पॉजिटिव हो सकता है, ठीक है। तो तभी बनता है कॉम्बिनेशन इरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस का जब मदर नेगेटिव हो और फीटस पॉजिटिव हो। पहले बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होती ऐसी प्रेगनेंसीज में। मदर का नेगेटिव ब्लड ग्रुप है, उसकी यूट्रस में पॉजिटिव फीटस है, तो पहला बच्चा, पहली प्रेगनेंसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, पहला बच्चा बहुत प्यार से डिलीवर हो जाता है। During delivery of first child there is possible exposure of maternal blood to fetal blood. लेकिन जब पहला बच्चा डिलीवर हुआ तो बच्चे और मदर का जो मदर का टिश्यू है वो रप्चर होता है, जो, अ, वुल्वल, वुल्वा के आसपास टिश्यू है वो रप्चर होता है, ठीक है, वेजाइनल डिलीवरी में। तो बच्चे का ब्लड मदर के ब्लड के कॉन्टैक्ट में आ सकता है। तो मतलब बच्चे का आर एच पॉजिटिव है तो उसका आर एच एंटीजन मदर के कॉन्टैक्ट में आ गया, ब्लड के कॉन्टैक्ट में आ गया। उससे क्या होगा, mother's body starts to prepare anti R H antibody. Mother की बॉडी को गुस्सा आ गया क्योंकि मदर की बॉडी आर एच नेगेटिव है, उसमें आर एच एंटीजन नहीं है, लेकिन बाहर से बच्चे का ब्लड मदर की बॉडी में आने से कुछ आर एच एंटीजन मदर की बॉडी में आ गए। तो मदर की बॉडी ने कहा तुम कैसे अंदर आए, R H antigen is not allowed, I am R H negative. तो मदर के इम्यून सिस्टम ने उन आर एच एंटीजन्स के अगेंस्ट एंटीबॉडीज बनाना शुरू कर दिया, anti R H antibodies. So mother's body starts to prepare anti R H antibodies. अब पहला बच्चा तो डिलीवर हो गया, उसको इन एंटी आर एच एंटीबॉडीज से कोई नुकसान नहीं हो सकता, अब वो तो चला गया। सेकेंड प्रेगनेंसी और उसके बाद की प्रेगनेंसीज में बच्चों की ऐसी तैसी हो जाएगी। ये एंटी आर एच एंटीबॉडीज जो मदर के ब्लड में बनी है, अब मान लो सेकेंड प्रेगनेंसी हुई, इन सबसीक्वेंट प्रेगनेंसीज मतलब उससे आगे की प्रेगनेंसीज, ये जो एंटीबॉडीज हैं ये लीक कर जाएँगी प्लेसेंटा के थ्रू फीटस के ब्लड में। अब ये जो एंटी आर एच एंटीबॉडीज मदर के ब्लड में बनी है ना, अब जब नेक्स्ट प्रेगनेंसी हुई, सेकंड प्रेगनेंसी हुई, तो ये एंटी आर एच एंटीबॉडीज फीटस के ब्लड में घुस जाएँगी क्योंकि ये प्लेसेंटा क्रॉस कर सकती है, बहुत छोटी एंटीबॉडी होती है, इजीली प्लेसेंटा क्रॉस कर जाती है, तो फीटस के ब्लड में चलेगी। फीटस है आर एच पॉजिटिव, अगर तुम आर एच पॉजिटिव हो और तुम्हारे एंटी आर एच एंटीबॉडी घुस गया तो वो तुम्हारे आरबीसी को मारना शुरू कर देगा, तो वो फीटस के आरबीसीज को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देता है।
ठीक है, तो सेकंड प्रेगनेंसी, थर्ड प्रेगनेंसी के फीटस की ऐसी तैसी हो जाती है। क्या होता है? फेटल हो सकता है, फीटस अबॉर्ट हो सकता है, सीवियर एनीमिया हो सकता है, जब आरबीसी टूटेगा तो एनीमिया ही होएगा, या जॉन्डिस हो सकता है। इसी कंडीशन को इरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस कहते हैं। कैसे अवॉइड हो सकता है ये? अगर पहली बात तो शादी मत करो, अगर नेगेटिव फीमेल है पॉजिटिव फादर है मत करो शादी, बट अगर शादी कर ली जाने अनजाने में तो मदर को पहली ही प्रेगनेंसी के बाद एंटी आर एच एंटीबॉडीज दे दो। क्या दे दो? बच्चे ने क्या दिया मदर को? एंड क्या कहते हैं, आर एच एंटीजन दे दिया। आप क्या दे दो इंजेक्शन में? एंटी आर एच एंटीबॉडीज दे दो। बस याद रखो, रट लो अभी इसको। बच्चे ने क्या दिया? आर एच एंटीजन दिया। तुम क्या दे दो? उस एंटीजन के अगेंस्ट एंटीबॉडीज दे दो। ठीक है, एंटी आर एच एंटीबॉडीज मदर को इंजेक्ट कर दो। ठीक है, immediately after delivery of first child. खत्म हो गया। लास्ट टॉपिक जो आपके ब्लड का है वो है coagulation of blood. Blood clot कैसे करता है, इसे कैस्केड प्रोसेस भी कहते हैं। कैस्केड प्रोसेस होता है जहां एक स्टेप दूसरे स्टेप पे डिपेंडेंट हो। ठीक है, Vitamin K is required for synthesis of variety of clotting factors like fibrinogen and prothrombin in liver. ये लिवर में बनते हैं पर इनएक्टिव फॉर्म में बनते हैं। अब जब आपका ब्लड वेसल डैमेज होता है, एक तो ब्लड वेसल डैमेज होता है, मान लो कहीं कट लग गया और सराउंडिंग टिश्यू डैमेज होता है, तो सराउंडिंग टिश्यू एक केमिकल रिलीज करता है थ्रोम्बोप्लास्टिन या टिश्यू फ्लूइड। ये एनसीईआरटी में नहीं है तो ये neet में आएगा भी नहीं। सीधा लिखा हुआ है कि डैमेज टिश्यू जो है प्रोथ्रोम्बिनेज या थ्रोम्बोकाइनेज रिलीज करता है, ये इसी का ही नाम है, प्रोथ्रोम्बिनेज का ही नाम है। ठीक है, और अंदर जो है यहाँ पे एंडोथेलियल लाइनिंग डैमेज हो गई तो उसके कॉन्टैक्ट में आए प्लेटलेट्स, वो डैमेज हो गए। दोबारा सुनो, ब्लड वेसल डैमेज होती है तो ब्लड वेसल की सबसे अंदर वाली लाइनिंग एंडोथेलियल लाइनिंग बोलते हैं उसको, वो डैमेज हो गई, तो उसके कॉन्टैक्ट में आए प्लेटलेट्स ऊपर से बह रहे हैं, वो डैमेज हो गए। डैमेज्ड प्लेटलेट्स एक केमिकल रिलीज करते हैं जिसे बोलते हैं थ्रोम्बोकाइनेज या प्रोथ्रोम्बिनेज। प्रोथ्रोम्बिनेज एनसीईआरटी में नहीं है, थ्रोम्बोकाइनेज एनसीईआरटी में है। इसके लिए कैल्शियम आयन लगता है दोनों ही प्रोसेस में। सो एनसीईआरटी में थ्रोम्बोप्लास्टिन का कोई जिक्र नहीं है। एनसीईआरटी में डायरेक्टली क्या कह रहा है कि डैमेज्ड टिश्यू और damaged platelets will release something called thrombokinase. तो आप डायरेक्टली ऐसे यहां से ये बना सकते हो, आपको थ्रोम्बोप्लास्टिन बनाने की जरूरत नहीं है। Thrombokinase is going to convert prothrombin into thrombin in presence of calcium. This thrombin is going to convert final step. So this is the first step, thrombokinase बनना. This is the second step, thrombin बनना, and this is the third step जिसमें this thrombin is going to help fibrinogen, which is an inactive soluble protein, to an insoluble protein called fibrin.
फाइब्रिन उस जगह पे ऐसे मैश बना लेगा जहां पे कटा हुआ है और उसमें प्लेटलेट वगैरह फंस जाएंगे and it will form a clot which is reddish brown. क्या होता है? Fibrin plus blood, damage blood cells होते हैं, प्लेटलेट्स होते होते हैं। सो तीन स्टेप का प्रोसेस है, हर स्टेप पिछले वाले स्टेप पे डिपेंडेंट है। डैमेज टिश्यू और डैमेज प्लेटलेट ने रिलीज किया थ्रोम्बोकाइनेज, थ्रोम्बोकाइनेज ने प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट किया, थ्रोम्बिन ने फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में कन्वर्ट किया, फाइब्रिन और डैमेज सेल्स ने क्लॉट बना दिया। ये आपका पहला पार्ट हो गया ब्लड। ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम पे चलूं, बताइए। हर स्टेप में inactive to active, inactive to active, तेरह तूरा कोई फैक्टर याद नहीं करना है अनीश शर्मा, जितना मैंने बताया सिर्फ उतना याद करना है कि हर स्टेप में कैल्शियम लगता है और ये इनएक्टिव क्लॉटिंग फैक्टर्स को लिवर में बनाना पड़, बनाया जाता है with the presence of, uh, vitamin K, और ये स्टेप्स का सीक्वेंस याद रखना है और कुछ याद नहीं रखना आपको, ठीक है। क्वेश्चन करो, आओ देखते हैं जरा, क्वेश्चन करो कुछ। अरे एनसीईआरटी क्यों डाल दिए ये, ये डाइजेशन का क्वेश्चन है भाई, ये भी इसका क्वेश्चन नहीं है। ये क्वेश्चन करो तो, कोएगुलम मतलब क्लॉट, ठीक है, कोएगुलम मतलब clot is formed of network of threads called thrombins. Second, spleen is the graveyard of erythrocytes. बताइए, बताओ बेटा, दिख ही नहीं रहे क्वेश्चन, क्यों नहीं दिख रहे? लाइट पड़ रही है क्या ज्यादा? यार सेवन ट्वेंटी पी में करो ना। फादर नेगेटिव नहीं हो सकता बेटा, इरिथ्रोब्लास्टोसिस फोटालिस में फादर कैसे नेगेटिव हो जाएगा बेटा? बच्चा हमें पॉजिटिव रखना है ना, फीटस पॉजिटिव रखना है, तो उसके लिए पापा तो पॉजिटिव रखना ही पड़ेगा, मदर ऑलरेडी नेगेटिव है, है ना। देखो कोएगुलम यानी clot is formed of network of threads called thrombin, no, network of thread called fibrin, fibrin से बनता है, इनसॉल्युबल प्रोटीन होता है ये, ठीक है। Spleen is the graveyard of erythrocytes, पहला गलत दूसरा सही। अगले क्वेश्चन पे आओ, ये नहीं कर सकते हम अभी, यहां करो, बताओ यूनिवर्सल रेसिपिएंट क्यों होता है ये?
यूनिवर्सल रेसिपिएंट क्यों होता है? देखो बेटा, हमारी रिसीव करने की एबिलिटी हमारी एंटीबॉडीज पे डिपेंड करती है। हमारी एंटीबॉडीज हमारी फाइटिंग फोर्स है। अगर मेरा ए ब्लड ग्रुप है तो एंटी बी खड़ा हुआ है तो वो बी को नहीं आने देगा। अगर मेरा बी ब्लड ग्रुप है तो एंटी ए खड़ा हुआ है, वो ए को नहीं आने देगा। ए बी में सब कुछ क्यों आ सकता है? ए बी में सब कुछ क्यों आ सकता है बेटा? ए बी में सब कुछ इसलिए आ सकता है बेटा क्योंकि उसके पास एंटीबॉडीज होती नहीं है, उसकी कोई फाइटिंग फोर्स ही नहीं है। ना मेरे पास एंटी ए है तो ए आ सकता है, ना मेरे पास एंटी बी है तो बी आ सकता है, सब कुछ आ सकता है। आप किसको रिसीव कर सकते हो वो आपकी एंटीबॉडीज पे डिपेंड करता है। आपकी एंटीबॉडीज आपकी फाइटिंग फोर्स है। जिसके पास एंटी ए है वो ए को नहीं ला सकता, जिसके पास एंटी बी है वो बी को नहीं ला सकता। ए बी के पास कुछ है ही नहीं, एब्सेंस ऑफ एंटीबॉडीज है ही नहीं एंटीबॉडीज। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, कीजिए कीजिए बेटा, करो करो करो। Which enzyme is responsible for conversion of inactive fibrinogen to fibrin? ये किस कौन कन्वर्ट करता है बेटा? ये कन्वर्ट करता है थ्रोम्बिन। ठीक है, तो आपका आंसर हो गया बी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर सकते हो आप, ये करो, मैच द फॉलोइंग करना है, करो। मैम मुझे आपसे ऑफलाइन पढ़ना है, ऑफलाइन में मेहनत करोगे? कहाँ पे रहते हो आप? अगर आप चंडीगढ़ आओ ऑफलाइन पढ़ने के लिए तो मेहनत तो आपको ही करनी पड़ेगी। मैं आपको पढ़ा सकती हूँ आप अगर आना चाहते हो तो, बट आपको मेहनत करनी पड़ेगी। आ जाओ, ट्राई करें। हिस्टामीन जो है बेसोफिल रिलीज करता है, हिस्टामिनेज ये क्या बकवास है। इम्यून रिस्पॉन्स फैगोसाइटोसिस करता है, न्यूट्रोफिल्स, लिम्फोसाइट से इम्यून रिस्पॉन्स आता है। ठीक है, इससे हमारा आंसर बन जाएगा बी का फोर, बी का फोर, एक ही है बी का फोर, यही है ना। ठीक है, चलिए आगे करिए। तीन, अ, दो हज़ार अठारह क्वेश्चन है, तीन, अ, प्रोटीन्स हैं, उनके फंक्शन बताए हैं, ब्लड के प्रोटीन्स, प्लाज्मा में प्रोटीन्स हैं जो।
क्लियर क्यों नहीं दिख रहा बेटा? लाइट ज्यादा है क्या? मुझे तो खुद को मैं क्लियर दिख रही हूँ, मैं अपनी स्क्रीन पे, और मुझे क्वेश्चन भी क्लियर दिख रहा है। आप 720p पे करो ना यार, आप शायद आपका क्वालिटी कम होगा ना वीडियो का। आओ देखते हैं। फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन किस लिए होता है? क्लॉटिंग के लिए होता है। ग्लोबुलिन डिफेंस के लिए, और एल्ब्यूमिन ऑस्मोटिक बैलेंस के लिए। तो आप आंसर बना लो कौन सा बनेगा। एडल्ट, अच्छा ये है 2017 का क्वेश्चन, पढ़ो। Adult human RBCs are enucleate. Which of the following is are most appropriate for explanation of this feature? क्यों ई न्यूक्लिएट है वो, क्यों ई न्यूक्लिएट? अब ये एनसीईआरटी में भी नहीं दिया हो कि क्यों ई न्यूक्लिएट है, लेकिन आपको थोड़ी कॉमन सेंस लगानी पड़ेगी। क्यों ई न्यूक्लिएट है बेटा वो? बेटा वो ई न्यूक्लिएट इसलिए हैं ताकि वो न्यूक्लियस की स्पेस खाली करके उसमें हीमोग्लोबिन भर सकें। एक आरबीसी के अंदर 270 मिलियन पार्टिकल्स ऑफ, अ, हीमोग्लोबिन है, तो रिप्रोड्यूस से कोई लेना देना नहीं है। सोमैटिक सेल्स में क्या न्यूक्लियस नहीं होता? बिल्कुल होता है। मेटाबोलाइज, बेटा मेटाबोलाइज तो ये करते हैं, गलत बात है ना, सिर्फ four, their internal space is available for oxygen transport. Next question, name the blood cells whose reduction in number can cause clotting disorders. किसकी वजह से क्लॉटिंग डिसऑर्डर हो सकता है? जो क्लॉटिंग से रिलेटेड है उसी से तो क्लॉटिंग डिसऑर्डर हो सकता है। कौन है इनमें से क्लॉटिंग से रिलेटेड? बेटा मेरा ऑनलाइन बैच मैं बहुत जल्दी अनाउंस करूंगी कि मई एंड के आसपास वो शुरू हो जाए, जो भी बच्चे 2024 के लिए हैं, जो बच्चे ड्रॉप लेना चाहेंगे, और उसका प्राइस मैं कोशिश करूंगी बहुत रीजनेबली आप लोगों के लिए प्लेस किया जाए, और ये भी कोशिश करूंगी कि सिर्फ अगर बायोलॉजी का बैच आप लोगों को मिल जाए तो ठीक है। I try. Next question, serum differs from blood in. Serum में क्या नहीं होता? सीरम के अंदर क्या नहीं होता? हीमोफिलिया एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, ठीक है बेटा, जिसमें, अ, जो क्लॉटिंग के लिए कुछ चीजें चाहिए होती हैं, कुछ फैक्टर्स चाहिए होते हैं, वो फैक्टर्स नहीं बनते, ठीक है, तो उसकी वजह से ब्लड क्लॉटिंग नहीं प्रॉपर हो पाती, ठीक है। ये एक सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर है बेटा। क्या नहीं होता सीरम में? क्लॉटिंग फैक्टर्स नहीं होते ना, ठीक है। देखो जितना हमने पढ़ा हुआ है, अब देखो ये थोड़ा अजीब क्वेश्चन है। इरिथ्रोपोइसिस मतलब फॉर्मेशन ऑफ ब्लड, ब्लड का फॉर्मेशन या formation of erythropoiesis is actually Formation of RBC, haemopoiesis is formation of blood. तो आरबीसी का प्रोडक्शन एक्चुअली क्वेश्चन क्या है कि सबसे पहले कहाँ शुरू होता है? जब बच्चा एम्ब्रियोनिक स्टेट में होता है तो आरबीसी का प्रोडक्शन बोन मैरो से पहले कहीं और भी स्टार्ट होता है, वो कहाँ होता है? क्वेश्चन ये है, ये अभी का क्वेश्चन नहीं है, 2015 क्वेश्चन है, अब आपके सिलेबस में भी नहीं है, बट आपको पता होना चाहिए। रेड बोन मैरो में तो हमारे होता है, हम जब पैदा हो जाते हैं तो रेड बोन मैरो में ही होता है, लेकिन पैदा होने से पहले रेड बोन मैरो में होने से पहले आरबीसी का प्रोडक्शन कहाँ होता है बेटा? लिवर में होता है। बच्चे के ना कुछ समय तक लिवर में होता है, फिर फीटस के रेड बोन मैरो में होने लगता है, फिर फीटस जब पैदा हो जाता है तब भी रेड बोन मैरो में होता है। ठीक है, चलो। Person with blood group AB is considered as universal recipient because he has, क्यों है बेटा वो? ये रिपीट क्वेश्चन है, अभी आपने इसको किया था, बताओ। Person with blood group AB is considered as universal recipient because he has antigen plasma में नहीं होते ना, both A and B antigen on RBC and no antibodies in the plasma. ठीक है, ये बहुत पुराना क्वेश्चन है, ये डायग्राम क्लियर नहीं है, कौन सा हो सकता है ये? देखो इसमें ग्रेन्यूल्स हैं, आपको ग्रेन्यूल्स क्लियरली दिख रहे हैं, दैट मींस ये ए, ए ग्रेनुलोसाइट तो नहीं हो सकता, ना ये लिम्फोसाइट हो सकता, ना ये मोनोसाइट हो सकता, या तो ये न्यूट्रोफिल है या बेसोफिल है। बेसोफिल का न्यूक्लियस नहीं दिखता क्योंकि उसके इतने ज्यादा ग्रेन्यूल्स ऐसे ऐसे होते हैं, आप एनसीईआरटी के डायग्राम में देखो उसका न्यूक्लियस क्लियरली नहीं दिखेगा। न्यूट्रोफिल का न्यूक्लियस आपको बहुत क्लियरली दिखता है, ऐसे मल्टीलोब्ड न्यूक्लियस ऐसे दिखता है, इसमें कोई न्यूक्लियस नहीं दिख रहा, तो ये मोस्ट प्रोबेबली बेसोफिल है। बेसोफिल के जो ग्रेन्यूल्स हैं वो उसको कवर कर देते हैं उसके न्यूक्लियस को, तो न्यूक्लियस प्रॉपरली विजिबल नहीं होता उसका। आप एनसीईआरटी का एक बार डायग्राम जरूर देख लीजिएगा ये वाले, इसको करने के लिए, ठीक है। A certain road accident patient with unknown blood group needs immediate blood transfusion. His one doctor friend at once offers him blood. What was the blood group of the donor? हमें नहीं पता कि मरीज जिसको खून चाहिए उसका ब्लड ग्रुप क्या है, लेकिन एकदम से उसके फ्रेंड ने कहा मैं दे देता हूं ब्लड, तो उसका जो फ्रेंड है उसका ब्लड ग्रुप क्या होगा? उसका ब्लड ग्रुप क्या होगा जो किसी को भी दिया जा सकता है बिना जाने कि तेरा ब्लड ग्रुप क्या है, मैं तुझे ब्लड दे सकती हूँ, तो मेरा ब्लड ग्रुप क्या है? ओ, ये सबको दिया जा सकता है, ठीक है। ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी किसे कहते हैं? रिपीट क्वेश्चन है, बताओ, फिर आगे चलते हैं। चलो,
भेज दूँ? हाँ, से दो पेज रहे। वो कॉपी भेज दूँ पहले वाली साथ में?
Spleen. Next question, which of the following plasma proteins is in, अरे कितनी बार आएगा, कोएगुलेशन ऑफ ब्लड 2011, बोलो जल्दी। अब आप सारे क्वेश्चन कर सकते हो ब्लड से, अब आप सारे क्वेश्चन कर सकते हो ब्लड से। कोएगुलेशन ऑफ ब्लड, फाइब्रिनोजन, ये सेम क्वेश्चन है, रिपीट क्वेश्चन है कि अननोन ब्लड ग्रुप है, उसको उसके फ्रेंड ने ब्लड ग्रुप दे दिया, ब्लड दे दिया, ठीक है, तो कौन सा होगा, टाइप ओ ही होएगा, ठीक है। ये करो तो क्वेश्चन, पर ये यहाँ का क्वेश्चन है नहीं, रहने दो, ये कर दो। The haemoglobin content per 100 ml of blood of a normal healthy human adult is, बताओ बेटा। अच्छा, एक बच्चा पूछ रहा है कि यूनिवर्सल डोनर जो है वो ओ पॉजिटिव होगा या ओ नेगेटिव होगा? बेटा नेगेटिव वाला सबको दे सकता है, पॉजिटिव वाला नेगेटिव को नहीं दे सकता, नेगेटिव वाला सबको दे सकता है, ठीक है। पॉजिटिव वाला अपने आप को अमीर समझता है ना, कहता है यार मैं, मैं खुद पॉजिटिव हूं, मैं किसी नेगेटिव को क्यों दूं, नेगेटिव वाले गरीब होते हैं ना। 12 से 16, चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, there is no DNA in, किसमें डीएनए होता ही नहीं? अच्छा क्वेश्चन है और ये रिपीट हो जाए मजे आ जाए। 2009 का क्वेश्चन है ये। There is no DNA in, किसमें डीएनए है ही नहीं, बताइए किसमें डीएनए है ही नहीं? देखो स्पर्म में तो डीएनए है, स्पर्म में ऐसे न्यूक्लियस होता है, मेल प्रो न्यूक्लियस। हेयर रूट में डीएनए है, क्यों नहीं है? हेयर रूट जिंदा सेल है, कॉन्टिन्यूसली माइटोसिस हो रहा है वहां पे। ई न्यूक्लिएटेड ओवम, ओवम में से तुमने न्यूक्लियस निकाल दिया, लेकिन ओवम के पास माइटोकॉन्ड्रिया तो है, तो माइटोकॉन्ड्रिया में तो डीएनए होता है अपना। आंसर क्या, मैच्योर आरबीसी, ना तो इसमें न्यूक्लियस होता ना इसमें माइटोकॉन्ड्रिया होता, इसके अंदर डीएनए होता ही नहीं है, इनसे होता ही नहीं है, इन्हें पता ही नहीं है। ठीक है, चलो वापस चले, अगला पार्ट पढ़ते हैं।
आ जाओ ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम पे आ जाओ। सुनो ध्यान से, ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम के ना तीन पार्ट्स हैं। एक है हार्ट, ठीक है, एक है ब्लड वेसल्स और एक है ब्लड। ब्लड तुमने डिटेल में पढ़ लिया, अब तुम्हें हार्ट डिटेल में पढ़ना है, ठीक है। ब्लड वेसल्स को मैं पढ़ा दूंगी, पहले हार्ट पे आ जाओ। आ जाओ हार्ट पे। हार्ट जो है वो मसल का बना हुआ है। कौन सी muscle? Cardiac muscle. Cardiac muscle cell का फीचर क्या होता है वो याद करो। कार्डियक मसल सेल इस तरीके से होता है, ब्रांच्ड होता है और सिलेंड्रिकल होता है। ब्रांच्ड, सिलेंड्रिकल, ऐसे स्ट्राइएशंस होती हैं उस पर, फेंट स्ट्राइएशंस होती हैं, यूनिन्यूक्लिएट होता है, लेकिन हमारे कंट्रोल में नहीं होता, इनवॉलेंट्री होता है, ठीक है। और जो मसल है वो मीजोडर्मली ओरिजिनेटेड टिश्यू है, तो ये मीजोडर्मल कार्डियक मसल से बना हुआ है। इसका कहाँ पे लोकेशन होता है? थोरेसिक कैविटी में लोकेशन है इसका, ठीक है। दोनों लंग्स के बीच में जो स्पेस है यहाँ पे वो पड़ा होता है, ठीक है। इस स्पेस को मीडियास्टिनम बोलते हैं, उसके बीच में पड़ा होता है। और ये थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ ऐसे टिल्टेड होता है, वैसे तो ये सेंटर में पड़ा होता है, लेकिन हल्की सी इसकी चोंच जो है वो लेफ्ट की तरफ पड़ी होती है। इसकी चोंच जो है लेफ्ट लंग में ऐसे थोड़ी सी घुस भी जाती है, ठीक है। लेफ्ट लंग थोड़ा अंदर को भी धंस जाता है, उसको कार्डियक नॉच बोलते होते हैं, ठीक है। It is a size of a clenched fist, अगर मुट्ठी बंद करो उसके साइज का है। It is protected by double layer bag, इस बैग को बोलते हैं पेरिकार्डियम। पेरिकार्डियम किसका बना हुआ है? डेंस इर्रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू का। कनेक्टिव टिश्यू में अगर क्लासिफिकेशन करें, डेंस इर्रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू का बना हुआ है। अब इसका डायग्राम देखो तुम इधर, एक दो चीजें बतानी है मुझे, दो डायग्राम समझाने हैं तुम्हें, ध्यान से देखो। ये हार्ट है, ठीक है, बढ़िया नहीं बना, ये हार्ट है, इसके दो ऊपर के छोटे छोटे चेम्बर्स होते हैं जिनको हम एट्रियम कहते हैं, दो। इस इधर वाले को, ये मेरा राइट हैंड है, ये राइट एट्रियम है, ये लेफ्ट एट्रियम है। नीचे की साइड दो बड़े चेम्बर्स होते हैं ऐसे, जिनको हम वेंट्रिकल कहते हैं। ये राइट वेंट्रिकल है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, ठीक है जी। अब इनके बीच में जो मसल की वॉल है इसको बोलते हैं inter atrial septum, inter atrial septum, और ये पतला होता है, थिन होता है। ये जो वेंट्रिकल्स हैं इनके बीच में जो मस्कुलर वॉल होती है इसको बोलते हैं इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, जो कि थिक होता है।
सेप्टम जो कि थिक होता है। ये थिक और थिन याद करने हैं क्योंकि ट्रू फॉल्स में आ गए तो हमारी बैंड बच जाएगी, थोड़ा सा ध्यान रख लेंगे। अरे यार देखो, इनके ऊपर ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ता, इनके ऊपर प्रेशर नहीं पड़ता तो इनकी वॉल्स भी पतली होती हैं और इंटर एट्रियल सेप्टम भी पतला होता है। ये जो वॉल है ना, एट्रियल वॉल, ये भी पतली है, वॉल इज थिन, क्योंकि इन पे प्रेशर ही नहीं ज्यादा आता, ठीक है। जो ये वाला पार्ट है, इनकी वॉल्स भी थिक हैं, ये वेंट्रिकुलर वॉल है, ये थिक है क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन भी ज्यादा होनी है इनकी। इनको तो कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लड नीचे ही फेंकना है, इनको कॉन्ट्रैक्ट जोर से करना है, इधर वाले को लंग्स में फेंकना है ब्लड, इधर वाले को पूरी बॉडी में फेंकना है ब्लड। तो फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन वेंट्रिकल की बहुत ज्यादा होती है, इसलिए इनकी वॉल भी थिक होती है। तो ये वेंट्रिकुलर वॉल है, ये थिक है, एट्रिया पे ना ज्यादा प्रेशर आ रहा, ना उसे जोर से कॉन्ट्रैक्ट करना। बेसिकली सही रीजन तो है कि उसको कॉन्ट्रैक्ट जोर से नहीं करना, जोर से नहीं कॉन्ट्रैक्ट करना तो उसको वॉल ज्यादा स्ट्रॉन्ग चाहिए भी नहीं है। तो पतली wall, atrial wall, inter atrial septum भी पतला। वेंट्रिकल्स में जोर से कॉन्ट्रैक्ट करना है तो वेंट्रिकुलर वॉल मोटी और वेंट्रिकुलर सेप्टम भी, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम भी मोटा। देन इसको बोलते हैं एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम। ये एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच का सेप्टम है। थोड़ा सा मैं मिटा देती हूँ यहाँ पे, मैंने कुछ और बनाना है, कोई बात नहीं। एट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम जो कि थिक है, ये भी थिक है बेटा, ठीक है। नाउ राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल कनेक्टेड है एक ओपनिंग से, और इस ओपनिंग को गार्ड कर रहे हैं तीन फ्लैप्स ऐसे, जिसको बोलते हैं मतलब राइट साइड पे जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वाला है, ठीक है, इसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व। और लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल में जिसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड ट्रैवल करना है, इसमें भी ओपनिंग है लेकिन इसकी फ्लैप्स हैं दो, तो इसको बोलते हैं बाइकस्पिड या मिट्रल वॉल्व, मिट्रल वॉल्व। अब इनकी जो ये, ये कस्प्स हैं, ये ऐसे धागे जैसे स्ट्रक्चर से अटैच होती हैं नीचे वेंट्रिकल की वॉल पे, ऐसे ऐसे धागे जैसे स्ट्रक्चर से अटैच होती हैं ताकि ये वापस ना खुल जाए, बैक फ्लो ना हो जाए इनका, बैक ओपनिंग ना हो जाए इनकी, ठीक है। ये धागे जैसे स्ट्रक्चर से अटैच होती है वेंट्रिकल वॉल से, इस धागे जैसे स्ट्रक्चर को बोलते हैं कॉर्डी, कॉर्डे टेंडने, मुझे नहीं पता इसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं, कॉर्डे टेंडिनी आई, और मेरे को स्पेलिंग भी लग रहा है गलत है, बट कॉर्ड मतलब धागा, टेंडन की तरह जो धागा है कॉर्डी टेंडनी, ठीक है। और यहाँ पे वेंट्रिकल वॉल्स जो है ना वो ऐसे रेज्ड है, ये जो वेंट्रिकल का मसल है ना ये ऐसे रेज्ड है, ऐसे जिन पे धागे अटैच्ड हैं, ऐसे ऐसे ये मसल ऐसे रेज्ड है। तो ये जो रेज्ड मसल है ना वेंट्रिकल की, इसको बोलते हैं पैपिलरी मसल। ये सब एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ठीक है। एक डायग्राम तो तुम्हें इस चीज का आना चाहिए, क्लियर। दो ऊपर छोटे चेम्बर्स एट्रियम, यहाँ पे दो बड़े चेम्बर्स वेंट्रिकल। वेंट्रिकल का सारा थिक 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 क्योंकि उसको जोर से कॉन्ट्रैक्शन कर रहा है, इसका सारा थिन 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 क्योंकि उसको धीरे कॉन्ट्रैक्शन करना है। यहाँ पे ट्राइकस्पिड वॉल्व, यहाँ पे बाइकस्पिड वॉल्व, धागों को कॉर्डी टेंडनी, और ये जो रेज्ड मसल्स हैं इनको पैपिलरी मसल्स। ब्लड एंटर करता है एट्रिया में, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड एंटर करता है राइट एट्रियम में वेना कावा के थ्रू, वेना कावा के थ्रू। जो ब्लू है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहले राइट एट्रियम में आता है, यहाँ इसके थ्रू फिर राइट वेंट्रिकल में आता है, ठीक है। राइट वेंट्रिकल से वो जाता है लंग्स में, राइट वेंट्रिकल से यहाँ पे पल्मोनरी आर्टरी, आर्टरी मतलब ए से आर्टरी, ए से away from heart, deoxygenated blood जाता है लंग्स में। वहां पे लंग्स में ये ब्लड ऑक्सीजनेट होता है, ऑक्सीजनेट होके ये एंटर करता है लेफ्ट एट्रियम में थ्रू पल्मोनरी वेन। वेन मतलब वापस हार्ट में वापस आ रहा है, पल्मोनरी वेन। यहां से ब्लड जाता है यहां पे, और यहां से फिर एओर्टा की हेल्प से पूरी बॉडी में चला जाता है। ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। यहां पे इसके बेस पे और इसके बेस पे वॉल्व होती है जिसको हम सेमी ल्यूनर वॉल्व बोलते हैं, सेमी ल्यूनर वॉल्व बोलते हैं। सिमिलरली यहाँ पे भी सेमी ल्यूनर वॉल्व है। Semilunar valve back flow of blood रोकती है, वेंट्रिकल में वापस ब्लड ना आ जाए ये रोकती है। ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड को हम एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व भी बोलते हैं, क्योंकि एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में ये by back flow of blood atrium में ना हो जाए इसके लिए होता है, ठीक है। ये बेसिक डायग्राम है आपके हार्ट का, आपको ध्यान रखना है। देन अगली बात, हार्ट में एक नोडल टिश्यू होता है बेटा, उसका डायग्राम भी अपने को आना चाहिए।
सेम चीज है। अब मैं वॉल की थिकनेस पे इतना ध्यान नहीं दे रही, ठीक है। नोडल टिश्यू होता है ऑटो एक्साइटेबल टिश्यू, जो अपना एक्शन पोटेंशियल या हार्ट बीट खुद जनरेट कर सकता है, ठीक है। हार्ट जो है, दोबारा से बोल रही हूँ, गलत बोल दिया मैंने, हार्ट बीट नहीं, नोडल टिश्यू होता है ऑटो एक्साइटेबल टिश्यू जो खुद से एक्साइट होता है, खुद से एक्साइट होता है वो, ठीक है, मतलब खुद से वो एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर सकता है। नोडल टिश्यू के पार्ट कौन कौन से हैं ध्यान रखेंगे। राइट एट्रियम के टॉप राइट कॉर्नर में, राइट एट्रियम इस साइड है, है ना, ये मेरा हार्ट है मान लो, राइट एट्रियम के टॉप राइट कॉर्नर में एक नोडल टिश्यू का पहला टुकड़ा होता है, ये है मसल ही, बस थोड़ा सा मॉडिफाइड मसल है, इसको बोलते हैं S A N, sino atrial node, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट नोडल टिश्यू है, इसको आप पेसमेकर भी बोलते हो, this is your pacemaker, ठीक है। ये सिग्नल्स सेंड करता है एक्साइटेशन के पूरे के पूरे एट्रियम में, ये बेसिकली एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट होने का सिग्नल देता है, एट्रिया की एक्साइटेशन, एट्रिया की कॉन्ट्रैक्शन बेसिकली इसके हाथ में है। ये सिग्नल जाता है राइट एट्रियम के नीचे की साइड, यहां पे इस वॉल पे एक और नोड बनी होती है, ठीक है। जैसे ये टॉप राइट कॉर्नर हो गया, ये बॉटम लेफ्ट कॉर्नर हो गया राइट एट्रियम का, इसको बोलते हैं एवी नोड। फिर एवी नोड में सिग्नल जाता है, एवी नोड से यहां से एक बंडल निकलता है जो कि एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम को क्रॉस करता है। इस बंडल को बोलते हैं एवी बंडल या बंडल ऑफ हिज। पुरानी एनसीईआरटी में गलत दिया है, बंडल ऑफ हिज किसी और चीज को दिया है, बट एक्चुअली में बंडल ऑफ हिज यही होता है। ये एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम को क्रॉस करता है, एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम को क्रॉस करता है, और ये इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, दो वेंट्रिकल्स के बीच के सेप्टम के टॉप पे आ जाता है। यहां पे इसकी दो ब्रांचेस बनती हैं इस तरीके से, जिनको हम बोलते हैं बंडल ब्रांचेस। ये राइट बंडल ब्रांच, ये लेफ्ट बंडल ब्रांच, इनको बोलते हैं बंडल ब्रांचेस। और बंडल ब्रांचेस यहाँ एपेक्स तक पहुंच जाती हैं हार्ट के ऐसे। फिर बंडल ब्रांचेस ऐसे मुड़ती हैं और इन बंडल ब्रांचेस से बहुत सारे पतले पतले ऐसे फाइबर्स निकलते हैं जिनको हम पुरकिंजे फाइबर्स बोलते हैं, ऐसे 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 ऐसे, इनको बोलते हैं पुरकिंजे फाइबर्स। ये आपके नोडल टिश्यू का एक तो आपको सीक्वेंस आ सकता है कि शुरू कहाँ से होती है एक्साइटेशन, एस एन से होती है, फिर एवीएन से पे जाती है, फिर एवी बंडल पे जाती है, फिर बंडल ब्रांचेस पे जाती है, फिर पुरकिंजे फाइबर्स में जाती है।
एक तो क्वेश्चन सीक्वेंस का आ सकता है, दूसरा आ सकता है कि क्या ये पूरा टिश्यू ऑटो एक्साइटेबल होता है, पूरा टिश्यू ऑटो एक्साइटेबल होता है। तीसरा क्वेश्चन होता है कि क्या ये सेम सेम रेट पे एक्साइट होता है, क्या ये सेम रेट पे एक्साइट होता है? नहीं बेटा, सेम रेट पे एक्साइट नहीं होता। सबसे ज्यादा जो डीपोलराइजेशन के या एक्शन पोटेंशियल्स के सिग्नल्स जाते हैं वो एस ए एन के जाते हैं। मैक्सिमम सिग्नल्स ये भेजता है। कितने सिग्नल्स भेजता है ये? 70 टू 75 सिग्नल्स प्रति मिनट। इसी से हमारी हार्ट बीट का रेट डिसाइड होता है। जितने सिग्नल एस ए एन भेजेगा, साइनो एट्रियल नोड भेजेगा, उतनी ही आपकी हार्ट बीट होगी। मैक्सिमम सिग्नल यही भेजता है, यही आपकी हार्ट बीट डिसाइड करता है, हार्ट बीट का रेट डिसाइड करता है। ठीक है, इसीलिए इसे पेस मेकर कहा जाता है। याद रखना है, एवीएन को कभी पेस मेकर नहीं कहा जाता। कुछ बुक्स में पेस सेटर लिख दिया है, पेस सेटर कुछ नहीं होता, पेस सेटर पे क्वेश्चन भी नहीं आएगा, पेस मेकर पे क्वेश्चन आएगा। S N is pacemaker. Sequence पे क्वेश्चन आएगा, क्या ये सारा ऑटो एक्साइटेबल है, इस पे क्वेश्चन आएगा। हाँ जी, पूरा ऑटो एक्साइटेबल है। सबसे ज्यादा एक्साइट कौन होता है? एस ए एन होता है, इसलिए इसको पेसमेकर कहते हैं, क्योंकि वो हमारे हार्ट की, अ, रिदमिक एक्टिविटी को डिसाइड, इनिशिएट भी करता है और, अ, डिसाइड भी करता है कि कितनी बार हमारा हार्ट बीट होएगा एक मिनट में। और कोई क्वेश्चन बनता है इस पे? हाँ, एक क्वेश्चन बन सकता है। एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, दोनों एट्रिया एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं अपना ब्लड नीचे डालने के लिए, उनकी कॉन्ट्रैक्शन किसकी वजह से होती है? एस ए एन के सिग्नल की वजह से होती है, क्योंकि एस ए एन का सिग्नल जो है वो पूरे एट्रियल वॉल में जा रहा है ऐसे। फिर ये सिग्नल एवीएन को मिलता है, एवीएन ये सिग्नल एवी बंडल को देती है, एवी बंडल से पूरा वेंट्रिकल और वॉल में ये सिग्नल फैल जाता है। कैसे? बंडल ब्रांचेस से ये बीच वाले सेप्टम में फैल गया, फिर ये पुरकिंजे फाइबर से ये पूरी वेंट्रिकुलर वॉल में फैल गया। इस सिग्नल से वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन होगी। तो वेंट्रिकल का जो कॉन्ट्रैक्शन है वो किसकी वजह से हुआ? वो इसलिए हुआ क्योंकि एवी, एवी नोड ने एवी बंडल को दे दिया था, एवी बंडल ने बंडल ब्रांचेस को दे दिया था, बंडल ब्रांचेस और पुरकिंजे फाइबर्स ने पूरे वेंट्रिकल में फैला दिया। ठीक है, ये नोडल टिश्यू के सारे क्वेश्चन बन जाएंगे आपके इस डायग्राम से। ठीक है, nodal musculature is auto excitable but number of action potential generated vary at different parts of the nodal system. S A N generates maximum action potential, कितना? 70 से 75। S A N initiates and maintains the rhythmic contractile activity of heart, ये आपको ट्रू फॉल्स में आ सकता है। एवीएन डाल सकते हैं यहाँ पे, फिर वो गलत हो जाएगा statement. Therefore it is called the pacemaker. ये, अ, एजर्शन रीजन का क्वेश्चन बन गया कि इसे पेसमेकर क्यों कहते हैं एस ए एन को। ठीक है, एजर्शन में आ जाएगा S A N is the pacemaker, reason में आ जाएगा because it initiates and maintains the rhythmic contractile activity of heart. हो गया इतना। कार्डियक साइकिल पे चलूं, पहले वाला पार्ट हो गया, कार्डियक साइकिल पे चलूं बेटा, कार्डियक साइकिल पे चलूं। बहुत नींद आ रहा है यार, सो जाओ फिर, बहुत नींद आ रहा है तो क्या करेंगे।
डरो मत, कुछ नहीं है, डरो मत। कार्डियक साइकिल क्या होता है? कितनी बार आपका कार्डियक साइकिल, कार्डियक साइकिल है बेसिकली एक बार पूरा दोनों एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो गया उसको सिस्टोल बोलते हैं, दोनों एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो गया फिर दोनों वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो गया उसको वेंट्रिकुलर सिस्टोल बोलते हैं। पहले एट्रियल सिस्टोल, फिर एट्रिया रिलैक्स, फिर वेंट्रिकुलर सिस्टोल, फिर वेंट्रिकुलर रिलैक्स, इसको पूरे को कार्डियक साइकिल बोलते हैं। एक कार्डियक साइकिल 0.8 सेकंड का होता है। ऐसे कितने कार्डियक साइकिल चलते हैं एक मिनट में? अराउंड अराउंड 72 साइकिल्स चलते होते हैं, ठीक है। जितनी हार्ट बीट है उतने ही कार्डियक साइकिल हैं, याद रखो। Cardi-, number of cardiac cycle is equal to number of heart beat. अगर 72 की हार्ट बीट है तो 72 कार्डियक साइकिल चलेंगे, अगर 70 की हार्ट बीट है तो 70 कार्डियक साइकिल चलेंगे, ठीक है। जनरली हम 72 ही लेते हैं, इसलिए हम 72 कार्डियक साइकिल्स मान के 0.8 सेकंड का एक कार्डियक साइकिल होता है। तो कार्डियक साइकिल को शुरू कैसे करना है हम? हमने शुरू करना है जॉइंट डायस्टोल से। जॉइंट डायस्टोल जब आपका एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों रिलैक्स्ड हैं, ये सबसे ज्यादा समय के लिए होता है। 0.8 में से 50% टाइम दोनों एट्रिया और वेंट्रिकल्स रिलैक्स्ड होते हैं। 0.4 seconds all four chambers are relaxed. Joint मतलब इकट्ठे, डायस्टोल मतलब रिलैक्सेशन। इसमें क्या होता है, AV valves, atrioventricular valves open होती हैं, ठीक है। ब्लड वेना कावा से राइट एट्रियम में आता है, राइट एट्रियम, ये राइट वेंट्रिकल वेना कावा से राइट एट्रियम में आता है, राइट एट्रियम से ट्राइकस्पिड वॉल्व के बीच में से जाके राइट वेंट्रिकल में जाता है। तो बेसिकली वेंट्रिकुलर फिलिंग हो रही है इसमें से, ठीक है। सेमीलूनर वॉल्व क्लोज होती है ताकि ब्लड यहां से बाहर ना निकल जाए। अभी सिर्फ वेंट्रिकल फिल हो रहा है, पहले ब्लड एट्रियम में आ रहा है, वेंट्रिकल फिल हो रहा है। दूसरी side pulmonary vein left atrium में ब्लड फेंक रही है oxygenated, pulmonary vein left atrium में ब्लड फेंक रही है ऑक्सीजनेटेड, जो कि वेंट्रिकल में ब्लड जा रहा है बाइकस्पिड वॉल्व के बीच में से, और यहाँ पे भी सेमीलूनर वॉल्व क्लोज है ताकि ब्लड यहाँ ना चला जाए, एओर्टा में ना चला जाए। जॉइंट डायस्टोल में ये चीज हो रही है, ठीक है। फिर क्या होता है, जॉइंट डायस्टोल खत्म कैसे होता है? SA node action potential generate कर देती है। एसए नोड ने एक्शन पोटेंशियल जनरेट किया तो पूरी एट्रियल वॉल की डीपोलराइजेशन हो गई, तो एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो गया। SA node generates action potential, तो जैसे ही एसए नोड ने एक्शन पोटेंशियल जनरेट किया, जॉइंट डायस्टोल से बाहर आ जाओगे आप। आप कहाँ जाओगे? आप जाओगे एट्रियल सिस्टोल में। सिस्टोल मतलब कॉन्ट्रैक्शन, डायस्टोल मतलब रिलैक्सेशन। जैसे ही एसएन ने एक्शन पोटेंशियल जनरेट किया, पूरे एट्रियल वॉल में फैलाया, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो गए, दोनों एक साथ होंगे, ठीक है, सिर्फ 0.1 सेकंड के लिए कॉन्ट्रैक्ट होंगे, both atria contract simultaneously. This will increase, इससे क्या होगा, जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ये अपना सारा का सारा ब्लड वेंट्रिकल में डाल देगा। This increases the blood flow to ventricles by 30%। ये याद रखना, कितने परसेंट से ब्लड फ्लो बढ़ जाता है, 30% से। अब इस 0.1 सेकंड के बाद एट्रिया फिर रिलैक्स्ड।
अब किसके कॉन्ट्रैक्शन की बारी है? वेंट्रिकल्स के। Action potential conducted to ventricular side. अब एसएन ने पहले एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट कर दिया, अब वो जो पोटेंशियल है वो कहाँ जाया गया? एवीएन गया, फिर उससे एवी बंडल गया and then to Purkinje fibres, और वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन हो गई। अब वेंट्रिकुलर पहले डीपोलराइजेशन हुई, उससे वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन हो गई। वेंट्रिकुलर सिस्टोल रहता है पॉइंट थ्री सेकेंड्स के लिए, ठीक है। बोथ वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट साइमल्टेनियसली, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट कर जाते हैं। जब ऐसे वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो ब्लड एट्रिया में जाने की कोशिश करता है, वेंट्रिकल ऐसे कॉन्ट्रैक्ट कर गए तो ये वापस ना चला जाए तो एवी वॉल्व बंद होते हैं सबसे पहले। सबसे पहले जैसे वेंट्रिकुलर प्रेशर बढ़ा कॉन्ट्रैक्शन से, वैसे AV valve close to stop any backflow of blood to atria, ठीक है। फिर प्रेशर और बढ़ा तो यहां से सेमिल्यूनर वॉल्व ओपन हो गई और ब्लड यहां से फ्लो होने लग गया दोनों वेंट्रिकल से, राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी में और लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में, ठीक है। सो वेंट्रिकुलर सिस्टोल के टाइम एवी वॉल्व क्लोज हो जाती है, सेमिलुनर वॉल्व ओपन हो जाती होती है। Blood flows to pulmonary artery and aorta. और atrial diastole coincides with ventricular systole. बेटा एट्रिया का तो डायस्टोल ही है, एट्रिया सिर्फ पॉइंट वन सेकेंड के लिए कॉन्ट्रैक्ट हुआ, फिर वो डायस्टोल में ही है, ठीक है। फिर क्या हुआ, वेंट्रिकल का रिलैक्सेशन शुरू हो गया, तो मतलब अब फिर से जॉइंट डायस्टोल में चले गए हम लोग, एट्रिया तो रिलैक्सड ही है, वेंट्रिकुलर का रिलैक्सेशन शुरू हो गया, वेंट्रिकल रिलैक्स, जॉइंट डायस्टोल में फिर से पहुंच गए हम लोग। फिर वेंट्रिकल प्रेशर रिलीज होने लग गया, रिलैक्स होने लग गया, डिक्रीज होने लग गया। तो बेटा जैसे ही वेंट्रिकल का प्रेशर रिलैक्स होता है, एट्रिया तो पहले से रिलैक्स है, जब से वेंट्रिकल रिलैक्स होने लगा तो ब्लड वापस आने की कोशिश करता है, ब्लड वापस ना आए, दिख रहा है यहां से तुम लोगों को, ब्लड वापस ना आए तो सेमिल्यूनर वॉल्व बंद हो जाती है, तो ढक करके सेमिल्यूनर वॉल्व की आवाज आती है, ठीक है। SL valve close to prevent backflow है। अच्छा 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 अच्छा, मेरी पीपीटी खत्म हो गई, रुको। इसको रहने दो, मैं लिख लूंगी, मेरे को भेज दो यार, मेरे को, हाँ मेरे को आगे पढ़ाना है। चलो मैं तब तक बिना पीपीटी के पढ़ा देती हूँ, ठीक है। देखो ध्यान से देखो, जिन बच्चों को नहीं समझ में आया ध्यान से देखो, ये कार्डियक साइकिल है, ये पॉइंट फोर सेकेंड तक जॉइंट डायस्टोल है इधर, ठीक है, जॉइंट डायस्टोल में सब कुछ रिलैक्स्ड है, एट्रिया भी रिलैक्स्ड है, वेंट्रिकल्स भी रिलैक्स्ड है। ठीक है, ब्लड फ्लो कर रहा है एट्रिया में और वहां से फ्लो कर रहा है वेंट्रिकल्स में, मतलब एवी वॉल्व्स ओपन हो रखे हैं, एवी वॉल्व्स ओपन है यहाँ पे। ठीक है, वेंट्रिकुलर फिलिंग हो रही है, वेंट्रिकुलर फिलिंग हो रही है यहाँ पे। ठीक है, फिर क्या हुआ, एसएन ने अपना सिग्नल दिया और एकदम से एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो गया, पॉइंट वन सेकेंड के लिए एट्रियल सिस्टोल हो गया। एट्रियल सिस्टोल से कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ा, वेंट्रिकल तो रिलैक्स्ड ही है, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो गए, वेंट्रिकल रिलैक्स्ड है अभी, तो थर्टी परसेंट ब्लड फ्लो एक्स्ट्रा हो गया, ब्लड फ्लो एक्स्ट्रा हो गया, ब्लड यहां से यहां ज्यादा जाने लग गया बिकॉज एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो गया। अब एट्रिया रिलैक्स हो गए, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होएगी शुरू, यहाँ पे वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होएगी, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होएगी तो ब्लड वापस जाने की कोशिश करेगा, जैसे ही वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन शुरू होएगी ना, एवी वॉल्व क्लोज हो जाएंगे, एवी वॉल्व क्लोज हो जाएंगे at the start of ventricular systole, point three second के लिए ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल है। ठीक है, अब ध्यान से सुनो, वेंट्रिकुलर सिस्टोल के स्टार्टिंग में ही जैसे ही वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होएगा एवी वॉल्व बंद हो जाएंगी, एवी वॉल्व क्लोज, पहली हार्ट साउंड लब आ जाएगी, फर्स्ट हार्ट साउंड लब आ जाएगी। फिर क्या होगा, एट्रिया वेंट्रिकल और ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट होएगा, यहां पे सेमी ल्यूनर वॉल्व खुल जाएंगे और वेंट्रिकल खाली होना शुरू हो जाएंगे, एसएल वॉल्व ओपन हो जाएगी, वेंट्रिकल से ब्लड बाहर निकलेगा। इसे स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, एक वेंट्रिकल से एक कार्डियक साइकिल में कितना ब्लड निकला, दोनों वेंट्रिकल से ब्लड बाहर निकलेगा, ठीक है, राइट वाले से भी लेफ्ट वाले से भी, उसको स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं कि एक से कितना निकलता है, उसको बोलते हैं सत्तर एम एल निकलता है। ये याद रखना है आपने, स्ट्रोक वॉल्यूम कितना होता है। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम से जब आप डरे हुए हो, आप भाग रहे हो, तो स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ जाती है। ठीक है, फिर वेंट्रिकुलर सिस्टोल खत्म हुआ, अब वेंट्रिकल रिलैक्स हुआ, जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स हुआ एकदम से सेमिल्यूनर वॉल्व क्लोज हो जाएगी ताकि ब्लड वापस वेंट्रिकल में ना चला जाए। तो यहां पे आपका एसएल वॉल्व क्लोज हो जाएगी। सिर्फ वॉल्व क्लोज होने से आवाज आती है, खुलने से कभी आवाज नहीं आती। तो सेकंड हार्ट साउंड आती है डब। आपको क्वेश्चन क्या आ सकता है, कि पहली हार्ट साउंड क्यों आ रही है और कब आ रही है। एवी वॉल्व के क्लोज होने से आती है पहली हार्ट साउंड, और वो वेंट्रिकुलर सिस्टोल के स्टार्ट में आती है। दूसरी साउंड कब आती है? वेंट्रिकुलर सिस्टोल खत्म होने पे आती है, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन शुरू होने पे आती है। क्यों आती है? क्योंकि एसएल वॉल्व क्लोज हो जाता है। ठीक है जी, फिर से बेटा रिपीट हो जाएगा सब कुछ। आप लोगों को समझ में आया कार्डियक साइकिल? कार्डियक साइकिल समझ में आया? बस चैप्टर खत्म होने वाला है बेटा। क्वेश्चंस करा लें। एक वेंट्रिकल का होता है बेटा स्ट्रोक वॉल्यूम, सिर्फ एक उसका होता है। क्वेश्चंस कर लें इस पे। एक इसका स्क्रीनशॉट ले लेना क्योंकि ये मेरे नोट्स में अभी मैंने बनाया, मतलब मिल जाएगा वैसे आपको, कोई नहीं। सुनो क्वेश्चन क्या आता है, स्ट्रोक वॉल्यूम कितना होता है, एक क्वेश्चन ये आता है आपको 70 एम एल। फिर आपको पूछते हैं कार्डियक आउटपुट कितना होता है, आपको पूछते हैं कार्डियक आउटपुट कितना होता है बेटा। एक मिनट में एक वेंट्रिकल कितना ब्लड फेंकता है वो कार्डियक आउटपुट है। तो एक, एक कार्डियक साइकिल में तुम 70 एम एल फेंक रहे हो स्ट्रोक वॉल्यूम। एक मिनट में कितनी बार तुम स्ट्रोक वॉल्यूम फेंकोगे? जितनी बार तुम्हारा कार्डियक साइकिल चलेगा। कार्डियक साइकिल कितनी बार चलता है? जितनी तुम्हारी हार्ट बीट होती है। Heart beat which is approximately 72। So cardiac output का फॉर्मूला याद रखना है, स्ट्रोक वॉल्यूम, एक बार में कितना वेंट्रिकल ने ब्लड फेंका, फिर उसको हार्ट बीट से मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि हार्ट बीट जितनी बार होगी उतनी बार स्ट्रोक वॉल्यूम बाहर निकाल रहा है वेंट्रिकल, क्योंकि उतना ही कार्डियक साइकिल चल रहा है। Cardiac cycle equal to heart beat. तो ये होती है around around 5040 M L which is approximately equal to 5 litre. तो आपका कार्डियक आउटपुट 5 लीटर है। इस पे क्वेश्चंस आ सकते हैं। फिर एक क्वेश्चन आ सकता है, अगर सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेटेड है, डर लग रहा है, भाग रहे हो, कुत्ता पीछे पड़ा है, तो इन सब चीजों पे क्या फर्क पड़ेगा? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का इन चीजों पे क्या फर्क पड़ेगा? सब कुछ बढ़ जाएगा, कार्डियक आउटपुट बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ जाती है, क्योंकि हार्ट बीट बढ़ जाती है, सब कुछ ही बढ़ जाता है बेटा। ठीक है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम अगर एक्टिवेटेड होगा तो इस पे क्या फर्क होगा बेटा? सब कुछ कम हो जाएगा। पैरासिम्पैथेटिक में कार्डियक आउटपुट कम हो जाएगा, स्ट्रोक वॉल्यूम कम हो जाएगा, हार्ट बीट कम हो जाएगी। इवन जो नोडल टिश्यू से कंडक्शन का रेट है ना, जैसे एस एन से ए वी एन पहुंचा, ए वी एन से ए वी बंडल पहुंचा, वो भी स्लो हो जाता है पैरासिम्पैथेटिक में। रेट ऑफ कंडक्शन भी स्लो हो जाता है। ठीक है, हार्ट बीट इसलिए कम हो जाती है। ये बातें आपको याद रखनी है। एक बार मैं देख लूँ, मेरा पीपीटी में लगा लेती हूँ फिर।
एक मिनट बेटा, ये नोट्स मैं आपको अपने उस पर दे दूंगी, टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगी। मेरा टे-, टेलीग्राम चैनल है ritu rattewal ऑफिशियल, 97,000 बच्चे हैं उसमें। आपने कोई दूसरा ग्रुप नहीं ज्वाइन करना क्योंकि बहुत सारे मेरे नाम से और ग्रुप लोग, देयर आर ग्रुप्स, उसको ज्वाइन कर लेना, मैं वहाँ पे दे दूंगी ये नोट्स। एक मिनट, दो मिनट, थैंक यू करण। ये वही चीज़ें जो मैंने बताया बेटा, ठीक है। आओ चलो आगे चलते हैं। ये हो गया, ये वाला समझ में आ गया है ना, ये वाली चीज समझ में आ गई। ईसीजी पे चलें, बस चैप्टर खत्म होने वाला है बेटा, ठीक है। आ जाओ, चैप्टर खत्म होने वाला है, आ जाओ। फिर अपा क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे इसकी, ठीक है। सुन, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ जिसे ईसीजी भी कहते हैं, ये एक मशीन होती है जिसपे ग्राफ लिखा है वो मशीन है, वो एक्चुअली में ग्राफ नहीं है। जिसपे ग्राम लिखा होगा वो ग्राफ है, उल्टा है इसमें। Electrocardiograph is used, it is a machine which is used to obtain a electrocardiogram. Electrocardiogram क्या होता है, ये आपको रटना है। It is the graphical representation, ये ग्राफ है बेसिकली, लेकिन इसके नाम में ग्राफ नहीं है, of electrical activity of heart during cardiac cycle. Cardiac cycle के टाइम जो आपकी इलेक्ट्रिक, हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है उसका ग्राफ होता है ये, लेकिन नाम में इसके ग्राफ नहीं है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम है इसका नाम। मशीन का नाम ग्राफ है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, जिससे ये हम इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम बना रहे हैं। कैसे करेंगे हम, एक पेशेंट को हम कनेक्ट कर देंगे मशीन से with the help of 3 leads. 3 lead कहाँ पे लगेंगी, 1 टू ईच रिस्ट, एक एक रिस्ट में 2 लग गई और एक आपके लेफ्ट एंकल में लग गई। अगर आपको और ज़्यादा डिटेल्ड इवेल्युएशन करनी है पेशेंट की बॉडी की तो आप मल्टीपल लीड्स लगाओगे उसके हार्ट रीजन में भी। अगर आप एक स्टैंडर्ड ईसीजी देखोगे तो इसमें कुछ ऐसी नजर आती है, पहले पी वेव आती है, फिर क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स आता है और फिर टी वेव आती है। P wave basically electrical activity of एट्रियल वॉल को रिप्रेजेंट करती है। डीपोलराइजेशन या electrical excitation of atria, both atria, दोनों एट्रिया का एक साथ एक्साइटेशन होता है, जिसकी वजह से देखो बेटा पहले पहले एक्साइटेशन होता है फिर कॉन्ट्रैक्शन होता है। सो, जो पी वेव है वो एक्साइटेशन को रिप्रेजेंट कर रही है, जिसके रिजल्ट में एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है, एट्रियल सिस्टोल होता है। Q R S complex ventricular depolarization या वेंट्रिकुलर एक्साइटेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो पहले एक्साइटेशन होएगी, वेंट्रिकुलर एक्साइटेशन या वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन, फिर एक्चुअल में वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा। Depolarization excitation of ventricles initiates ventricular contraction and contraction starts shortly after Q. So जब से सिग्नल आया है कॉन्ट्रैक्शन का तभी से नहीं कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो जाती है, तो सिग्नल है ना, कॉन्ट्रैक्शन थोड़ा आगे से यहां से स्टार्ट होती है। अब सिग्नल तो यहां एंड हो गया। देखो ये बच्चे बहुत neet में गलत करते हैं, ध्यान से सुनेंगे। कॉन्ट्रैक्शन का सिग्नल यहां खत्म हो गया, लेकिन एक्चुअली में कॉन्ट्रैक्शन यहां नहीं खत्म होती, कॉन्ट्रैक्शन यहां तक चलती रहती है, यहां तक सिस्टोल ही चलता रहता है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल ही चलता रहता है। T wave actually represents ventricular repolarization, मतलब रिलैक्सेशन की वेव है ये, रिपोलराइजेशन, रिलैक्सेशन होएगी उससे वेंट्रिकल की, लेकिन अभी तक उस वेव का इफेक्ट नहीं खत्म हुआ। क्यूआरएस का इफेक्ट टी वेव के एंड तक चलता रहेगा, टी वेव का इफेक्ट आगे आएगा, यहां पे आपका रिलैक्सेशन होएगा, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन होएगा। सुनने में अजीब सी लगती है, रट लो इस बात को। क्या कहा मैंने? P wave atrial depolarization excitation की वेव है, उससे एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन होगा, ठीक है। क्यूआरएस वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन की वेव है, उससे वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन होगा, लेकिन सिग्नल यहां खत्म हो गया कॉन्ट्रैक्शन का। कॉन्ट्रैक्शन एक्चुअली आगे तक चलती रहेगी, जब तक ये वाली वेव भी आ जाएगी, ये खत्म भी हो जाएगी, तब तक चलता है। एक स्टेटमेंट है एनसीईआरटी में, end of T wave marks the end of systole. बच्चे सोचते हैं गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि टी वेव तो एक्चुअली रिलैक्सेशन की वेव है, लेकिन बेटा क्या करें, इसका ही इफेक्ट चलता रहता है। टी वेव आके खत्म भी हो जाती है, end of T wave actually marks the end of ventricular systole, ये सही स्टेटमेंट है। देन टी वेव का इफेक्ट आगे देखने को मिलता है, जब टी वेव खत्म हो जाती है फिर वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन होती है। सो ये एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के लिए, ये वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के लिए, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन के लिए। तो एट्रियल रिलैक्सेशन के लिए कोई वेव ही नहीं होती, क्योंकि जो एट्रियल रिलैक्सेशन के लिए वेव है वो क्यूआरएस के नीचे छुप जाती होती है, सो आपको दिखती नहीं है, ठीक है।
ये वाला हो गया। T wave repolarization of ventricle, ventricles, end of T wave marks end of systole of ventricles, no wave for atrial repolarization. By counting QRS complexes, देखो जब QRS complex ऐसे दिखते हैं, पिप पिप पिप, इनको काउंट करके आप हार्ट बीट काउंट कर सकते हो एक मिनट में जितने QRS complex आ रहे हैं। ये एनसीईआरटी की लाइन है। ECG is great, is of great clinical significance क्योंकि सभी बंदों की ECG almost same same सी होती है। तो अगर किसी की ECG डेविएट कर रही है नॉर्मल से, any deviation indicates abnormal behaviour of the heart कि भैया इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी में कुछ गड़बड़ है। ठीक है, अब आ जाओ रेगुलेशन ऑफ कार्डियक एक्टिविटी। वैसे तो हमारा हार्ट मायोजेनिक है, मतलब वो मसल से ही रेगुलेट होता है, मतलब वो खुद से ही रेगुलेट होता है, अपनी ही मसल से वो रेगुलेट हो जाता है। We have a myogenic heart because our normal activities of heart are regulated intrinsically. Myogenic मतलब मस्कुलर, मसल से रेगुलेट हो रहा है। लेकिन कौन रेगुलेट कर रहा है हमारी एक्टिविटी ऑफ हार्ट को? मैं कह रही हूँ मसल से रेगुलेट हो रहा है, मायोजेनिक है, ऑटो एक्साइटेबल है, एसएएन बेसिकली रेगुलेट कर रहा है। लेकिन एसएएन को भी अफेक्ट करता है न्यूरल, हमारा न्यूरल सिस्टम भी अफेक्ट करता है। ठीक है, a neural centre in medulla oblongata can moderate the function of SAN, मतलब मेडुला ऑब्लोंगेटा से यहाँ पे ब्रेन, इसको हार्ट को सिग्नल्स आ रहे हैं, यहाँ पे न्यूरॉन्स हैं ऐसे हार्ट को, एसएन को अफेक्ट कर सकते हैं ये कैसे? Via autonomic nervous system. Obviously autonomic nervous system ही इंटरनल ऑर्गन्स को छेड़ता है। दो प्रकार से एसएन अफेक्ट हो सकता है। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के दो पार्ट हैं, सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक, ये मैं बता चुकी हूँ। अगर सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो रहा है तो एसएन से हम इस तरीके से अफेक्ट करेंगे कि हार्ट रेट बढ़ जाए, कार्डियक आउटपुट बढ़ जाए, स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ जाए, स्ट्रेंथ ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन बढ़ जाए। स्ट्रेंथ ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन से तो स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ेगा। अगर पैरासिम्पैथेटिक है तो हार्ट रेट कम हो जाए, speed of conduction of action potential, so cardiac output भी, सब कुछ सब कुछ कम हो जाएगा। ठीक है, लास्ट पार्ट है डिसऑर्डर्स का, ध्यान से सुनेंगे। पहला डिसऑर्डर है हाइपरटेंशन। पहला डिसऑर्डर है हाइपरटेंशन, मतलब हाई बीपी। बीपी जब हायर नॉर्मल से हायर हो जाए, नॉर्मल बीपी कितना है? 120 बाय अस्सी एम एम एच जी यूनिट है। 120 है सिस्टोलिक प्रेशर, मतलब कि पंपिंग प्रेशर, मतलब जब हार्ट पंप कर रहा है, वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्टेड है। 80 है डायस्टोलिक प्रेशर, जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स्ड है, इसको बोलते हैं रेस्टिंग प्रेशर। हाई बीपी कब मानेंगे? जब 140 बटा नब्बे से ऊपर हो जाए, मतलब ये 120 से 140 पे पहुंच जाना चाहिए और ये 80 से 90 पे पहुंच जाना चाहिए। अगर कहीं दिया हो क्वेश्चन में कि ये 160 पहुंच गया और ये 85 पहुंच गया, क्या इस बंदे को हाई बीपी है? नहीं है, क्योंकि तूने 90 नहीं टच किया, 90 मिनिमम है, तुझे टच करना पड़ेगा, 140 मिनिमम है, इन दोनों को ही टच करना पड़ेगा, तब हाई बीपी बोलेंगे। ठीक है, hypertension leads to heart diseases. देखो हार्ट पे फर्क पड़ता है, ब्रेन पे फर्क पड़ता है, किडनी पे फर्क पड़ता है। देन है कैड, कोरोनरी आर्टरी डिजीज। इसमें क्या होता है, कोरोनरी के अंदर, कोरोनरी आर्टरी, कोरोनरी आर्टरी होती है एओर्टा से एक आर्टरी निकलती है जो हार्ट को ही, हार्ट की मसल्स को ऑक्सीजन देने के लिए ब्लड लेके जाती है। ठीक है, इसको कोरोनरी सर्कुलेशन भी बोलते हैं।
ऐसा लगता है ना कि हार्ट को क्या जरूरत है, हार्ट में तो ब्लड होता ही है। नहीं बेटा, उसको अलग से एक आर्टरी जाती है उसको ऑक्सीजन देने के लिए, कोरोनरी आर्टरी। अगर उस आर्टरी में अंदर की साइड कुछ चीज़ें डिपॉजिट हो जाएं, प्लाक डिपॉजिट हो जाए, किस चीज़ का, कैल्शियम का, फैट का, कोलेस्ट्रॉल का, फाइब्रस टिश्यू का, तो दिक्कत हो जाएगी। कोरोनरी आर्टरी में अगर, जैसे ये कोरोनरी आर्टरी है, अगर ये आधी ऐसे बंद सी हो गई, यहाँ पे प्लाक जम गया, तो हार्ट को ब्लड बहुत कम गया, it reduces the blood supply to heart, तो बहुत दिक्कतें हो सकती हैं हार्ट में। क्या क्या दिक्कतें हो सकती हैं वो हम पढ़ते हैं। इसे एथीरोस्क्लेरोसिस भी कहते हैं। बेटा अगर यहाँ पे ब्लड सप्लाई कम हुई तो हार्ट में सबसे पहले आपको लेफ्ट साइड में दर्द होना शुरू होएगा, आपकी ये दर्द लेफ्ट बाजू में शूट होएगा। इस पेन को कहते हैं angina pectoris. Acute chest pain which lead when less O two is reaching the heart muscles can occur due to CAD. CAD से हो सकता है, ठीक है। अगला स्टेप क्या होगा, अगर आपको पेन होना शुरू हुआ, हार्ट को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल रही क्योंकि प्रॉपर ब्लड नहीं मिल रहा कैड की वजह से, तो आपको हो सकता है हार्ट अटैक। हार्ट अटैक क्या है? आपकी हार्ट की मसल्स मरना शुरू हो जाएंगी due to lack of oxygen. Heart muscle is damaged due to inadequate supply, blood supply. इसको याद रखना है, हार्ट पे अटैक हो गया। अगर किसी ने तलवारों से आपके हार्ट पे अटैक कर दिया तभी तो आपकी मसल्स मर रही है ना, तलवारों से नहीं किया, यहाँ पे ऑक्सीजन कम हो गई है, तो हार्ट की मसल्स पे अटैक हो गया, वो मसल्स मर गई, उसका उसे बोलते हैं heart attack. So CAD can lead to angina pectoris. पहले पहले पेन होगा, बॉडी आपको बताएगी कि कुछ दिक्कत है, हार्ट को ऑक्सीजन नहीं मिल रही, आप नहीं ध्यान दोगे, डॉक्टर के पास नहीं जाओगे तो it can आगे हार्ट अटैक भी हो सकता है आपको, ठीक है। दो तीन चीजें आपको और पढ़नी है। हार्ट फेलियर क्या होता है? हार्ट को एक ही काम दिया था कि तूने ब्लड पंप करना है। जब हार्ट एडिक्वेटली ब्लड को ना पंप कर पाए, जितना बॉडी को ब्लड चाहिए उतना ना पंप कर पाए, तो उसे हार्ट का फेलियर कहते हैं। When heart is not pumping blood effectively enough to meet the needs of the body, ठीक है, इसको हार्ट फेलियर कहते हैं। देन इसको कंजेस्टिव हार्ट फेलियर भी कहते हैं क्योंकि लंग्स में कंजेशन हो जाता है। कार्डियक अरेस्ट, अगर आपका हार्ट ऐसे फुदक रहा था बेचारा, अच्छा खासा बीट कर रहा था, आपने उसको अरेस्ट कर लिया, अब वो बीट नहीं कर पा रहा, आपने हथकड़ी लगा दी उसको, तो कार्डियक अरेस्ट वही होता है, हार्ट स्टॉप्स बीटिंग, बीट नहीं कर पाता, हार्ट अटैक आपको पता चल गया। अब एक्चुअली में इस चैप्टर में कुछ बचा हुआ है जो मैंने आपको नहीं कराया। देयर इज वन थिंग जो मैंने आपको नहीं कराई, तो वो मैं आपसे भी बात कर लेती हूँ। टाइप्स ऑफ सर्कुलेशन, क्योंकि ये एनिमल किंगडम में बात करते हैं इसलिए मैंने यहाँ नहीं बात की, बट मैं थोड़ा सा आप लोगों को रिवाइज करा देती हूँ। सर्कुलेशन दो टाइप की होती है बेटा, ध्यान रखेंगे, open and close. Open circulation में क्या होएगा, हार्ट से ब्लड ब्लड वेसल में जाएगा और फिर यहाँ पे बॉडी की कैविटी में जाएगा, सीधा बॉडी कैविटी में जाएगा, जिसको साइनस बोलेंगे, बॉडी कैविटी को साइनस बोलेंगे। उसमें ऑर्गन्स पड़े होंगे, ऑर्गन्स पे ब्लड ऐसे बात होएगा और फिर ये ब्लड वापस ऐसे हार्ट में चला जाएगा, नो कैपिलरीज।
कैपिलरीज लिखना चाहती हूं मैं। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम में हार्ट से जाएगा, पहले आर्टरी में जाएगा, फिर कैपिलरीज में जाएगा, फिर ऑर्गन्स में, मतलब ऑर्गन्स में जाएगा, फिर यहाँ पे फिर से कैपिलरीज से इकट्ठा होएगा, फिर वेन में जाएगा, फिर वापस। तो कभी भी हार्ट मतलब कि ऑर्गन्स में डायरेक्ट फ्लो ऑफ ब्लड नहीं होगा, मतलब ऑर्गन्स नहाएंगे नहीं ब्लड में। Blood is always inside tubes, पहले आर्टरी में, फिर आर्टीरियोल में, फिर कैपिलरी में, फिर वेन में, कभी ऐसे साइनस में खुला नहीं पड़ा रहेगा, ठीक है। इसको क्लोज बोलते हैं। क्लोज्ड आपको सिर्फ मिलता है एनालिडा में और कॉर्डेटा में। ये मैंने एनिमल किंगडम में कराया आपको, एनालिडा में, कॉर्डेटा में, बाकी सब में ओपन है। बहुत फेमस है आर्थ्रोपोडा का, सब में ओपन है बेटा। आर्थ्रोपोडा का फेमस है क्योंकि इसकी बॉडी कैविटी में पूरा ब्लड भर जाता है, तो उसको हीमोसील बोल देते हैं, ब्लड फिल्ड कैविटी। एक तो आपको ये वाली बात याद रखनी है। फिर अगर हम वर्टिब्रेट्स की बात करें तो वर्टिब्रेट्स में अलग-अलग चेम्बर के हार्ट होते हैं। जैसे अगर हम फिश की बात करें तो दो चेम्बर का हार्ट होता है और इसमें सिंगल सर्कुलेशन होती है। ये हम डिटेल में एक्चुअली इसमें पढ़ लेते हैं ना एनिमल किंगडम, इसलिए थोड़ा सा बता रही हूँ। एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स में थ्री चेम्बर्ड हार्ट होता है और इसका एक्सेप्शन पे बहुत क्वेश्चन आता है। थ्री चेम्बर्ड हार्ट एक्सेप्शन क्या है? क्रोकोडाइल है ना, क्रोकोडाइल का फोर चेम्बर्ड हार्ट होता है ना, तो इस पे बार बार क्वेश्चन आता है। इसमें क्या होता है, दो एट्रियम होते हैं, एक वेंट्रिकल होता है, ठीक है। इसको बोलते हैं incomplete double circulation, double circulation, ठीक है। बर्ड्स और रेप्टाइल्स में फोर चेम्बर्ड हार्ट होता है, इसमें कंप्लीट डबल सर्कुलेशन होती है, सॉरी बर्ड्स और मैमल्स में four chambered heart, complete double circulation. एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। एक मुझे और स्लाइड करानी है जो मेरे को लगता है कि मेरे को करानी चाहिए इस चैप्टर में, थोड़ा सा मिस हो गया। ये वाला स्क्रीनशॉट ले लेना। अब एक और चीज आ जाओ, डबल सर्कुलेशन क्या होती है? डबल सर्कुलेशन का मीनिंग क्या है? अगर मैं कह रही हूँ ह्यूमंस में डबल सर्कुलेशन होती है, it basically means blood heart में दो बार जाता है। ये आपका एट्रिया है और ये आपका वेंट्रिकल है, ठीक है। तो पहले डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है राइट एट्रियम में वेना कावा के थ्रू, वो जाता है यहां से ट्राइकस्पिड वॉल से होता हुआ वेंट्रिकल में, वेंट्रिकल से वो जाता है लंग्स में, With the help of pulmonary, pulmonary मतलब लंग, लंग को जा रहा है, pulmonary away from the heart जा रहा है तो आर्टरी से जाता है, ए से आर्टरी, ए से अवे, वी से वेन, वी से वापस। तो ये पल्मोनरी आर्टरी की हेल्प से लंग्स में जा रहा है, जो कि वहां पे ऑक्सीजनेट हो रहा है, ऑक्सीजनेट होके वो यहाँ पे आता है, ये आता है पल्मोनरी आर्टरी की हेल्प से। इस सर्कुलेशन को हम बोलते हैं पल्मोनरी सर्कुलेशन, ठीक है। फिर यहां से जाता है यहां पे, यहां से जाता है एओर्टा में, एओर्टा से जाता है पूरी ऐसे आर्टरीज बनती है, है ना, अलग अलग ऑर्गन्स में जाता है। फिर वहां से वेन्स लेती है, ये वेन्स मिलके वेना कावा बनाती है ऐसे, और फिर वेना कावा से वापस जाता है। ये जो सर्कुलेशन है, देखो हार्ट लंग हार्ट को बोलते हैं pulmonary, pulmonary circulation, heart body heart को बोलते हैं सिस्टेमिक सर्कुलेशन, सिस्टेमिक सर्कुलेशन, ठीक है। इन दोनों को मिला के डबल सर्कुलेशन बोलते हैं, डबल सर्कुलेशन बोलते हैं। पल्मोनरी सर्कुलेशन प्लस सिस्टेमिक को मिला के डबल सर्कुलेशन बोलते हैं। Heart lung heart pulmonary, heart body organ heart systemic. एक तो आपको ये याद रखना है। दूसरी बात, इंटेस्टाइन और लिवर के बीच में एक अजीब सा संबंध है। इंटेस्टाइन का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहले लिवर में जाता है, फिर लिवर से फिर यहाँ पे वेना कावा में जाता है। इसे बोलते हैं hepatic portal system. Portal systems are systems जहां पे आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाना चाहिए था वेना कावा में, लेकिन कुछ जगह पे एक ऑर्गन का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड दूसरे ऑर्गन में जाता है। हमारे पास ऐसे दो सिस्टम है, हाइपोफाइजल पोर्टल सिस्टम जो हमारे ब्रेन में होता है, जहाँ पे हाइपोथैलेमस का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके पिट्यूटरी में जाता है, और दूसरा होता है ये वाला, इसको बोलते हैं हिपैटिक पोर्टल सिस्टम, जहां इंटेस्टाइन का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहले लिवर में जाता है, सीधा वेना कावा में नहीं जाता, ठीक है, ताकि इंटेस्टाइन में जितना ब्लड में जो ग्लूकोज एब्जॉर्ब हुआ वो एक्स्ट्रा ग्लूकोज लिवर में स्टोर हो सके ग्लाइकोजन की तरह। सो ये वाली बात आप याद रखेंगे, ठीक है। एक और चीज जो मुझे बतानी चाहिए वो ये है, आर्टरी और वेन में फर्क। आर्टरी और वेन में दोनों में ही तीन लेयर्स होती हैं, अंदर की ट्यूनिका इंटरना, फिर ट्यूनिका मीडिया जो कि स्मूथ मसल की बनी हुई है, और फिर ट्यूनिका एक्सटर्ना जो कि डेंस कनेक्टिव टिश्यू का और प्लस, अ, एपिथेलियम का बना हुआ है। ट्यूनिका एक्सटर्ना, ये ट्यूनिका इंटरना, ठीक है। आर्टरी का ये बहुत थिक होता है ट्यूनिका मीडिया, क्योंकि आर्टरी को बहुत प्रेशर झेलना पड़ता है, तो ट्यूनिका मीडिया उसका थिक होता है, तो उसका ल्यूमेन जो है, ल्यूमेन मतलब ये वाला स्पेस, ये नैरो होता है। अगर मैं यही वेन की बात करूं, वेन में ल्यूमेन बहुत बड़ा होता है ऐसे, क्योंकि उसका ट्यूनिका मीडिया बहुत पतला होता है ऐसे। ये वेन है, ह्यूज ल्यूमेन, कि उसका ट्यूनिका मीडिया बहुत पतला होता है, क्योंकि वेन को ज्यादा प्रेशर नहीं झेलना पड़ता। आर्टरी का ये वाला पार्ट बहुत मोटा होता है ट्यूनिका मीडिया, क्योंकि उसको बहुत प्रेशर झेलना पड़ता है। Also vein will have valves, artery के पास कभी वॉल्व्स नहीं होंगे। और अगर कैपिलरी की बात करें तो कैपिलरी में तो सिर्फ एक सिंगल लेयर होती है एंडोथीलियम की, जिसको हमने ट्यूनिका इंटरना कहा है ना, स्क्वामस एपिथेलियम की लेयर है ये। कैपिलरी में सिर्फ एंडोथीलियम होता है और कुछ होता ही नहीं। ट्यूनिका इंटरना को एंडोथीलियम भी बोल देते होते हैं। आई थिंक चैप्टर पूरा हो गया। क्वेश्चन करा दूं? क्वेश्चन करा दूं बेटा? अब देखो तुम्हें कितने क्वेश्चन आ पाते हैं, ठीक है, आओ देखते हैं। डायग्राम देख के जाना एक बार। अरे यार रुक जाओ, अरे रुको, डाउनलोड्स, हम्म, क्वेश्चन देखो, इसमें डायग्राम देख लो एक बार। एक तो ये डायग्राम देख के जाना। देखो ये बेसोफिल के डायग्राम पे क्वेश्चन आया था। देखो आरबीसी ऐसे छोटू सा रेड डॉट दिखाया हुआ है, प्लेटलेट ऐसे टुकड़ों में दिखाए होंगे। इओसिनोफिल में न्यूक्लियस देख रहे हो, न्यूक्लियस देख रहे हो, एक लोब यहाँ पे न्यूक्लियस की, मतलब न्यूक्लियस आपको नजर आ रहा है। फिर भी बेसोफिल में कोई न्यूक्लियस नहीं नजर आ रहा। बेसोफिल में दाने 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 दाने, ब्लू कलर के दाने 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 दाने। तो बेसोफिल की फोटो थी वो जिस पे, जिस पे क्वेश्चन आया था। न्यूट्रोफिल में देखो कैसे एक लोब यहाँ नजर आ रही है, एक लोब यहाँ नजर आ रही है, एक लोब यहाँ, एक लोब यहाँ, एक लोब यहाँ पे, तभी इसको पीएमएनएल बोला गया है। मोनोसाइट का देखो कैसे न्यूक्लियस है, कुछ ऐसा किडनी शेप से ऐसा कुछ न्यूक्लियस है, देखो ऐसे। बेसोफिल में आपको न्यूक्लियस नहीं नजर आएगा। बेसोफिल का अगर क्वेश्चन आ गया तो आपको न्यूक्लियस नहीं नजर आएगा। इओसिनोफिल का अगर क्वेश्चन आ गया तो आपको ऐसे हेडफोन जैसा न्यूक्लियस नजर आएगा। प्लेटलेट में आपको टुकड़े नजर आएंगे। मोनोसाइट में आपको बड़ा सा ऐसे ऐसे नजर आएगा। लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट में आपको ऐसा क्वेश्चन ही नहीं आएगा क्योंकि इसमें बस नॉर्मल से न्यूक्लियस है। ठीक है, एक तो ये क्वेश्चन आ सकता है। और क्या क्वेश्चन आ सकता है ये डायग्राम पे?
ये डायग्राम हो सकता है, देखो ये राइट एट्रियम, ये लेफ्ट एट्रियम, ये राइट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट वेंट्रिकल। ये पहचानने के लिए आ सकते हैं, देखो राइट एट्रियम के टॉप राइट पे sino atrial node, right atrium के बॉटम पे, बॉटम लेफ्ट पे एवी नोड, देख रहे हो तुम। फिर यहाँ से ये क्या है, ये बंडल ऑफ हिज है, देखो, ठीक है, ये बंडल ऑफ हिज है, ये आपके बंडल ब्रांचेज है, ये आपके पुरकिंजे फाइबर्स हो गए, ये आपके पुरकिंजे फाइबर्स हो गए, ये सब पुरकिंजे फाइबर्स हो गए। कहीं पे लिखा हुआ है पुरकिंजे फाइबर्स, पुरकिंजे फाइबर्स नहीं लिखा। ये एपेक्स ऑफ हार्ट है, जो सबसे नीचे वाला पॉइंट होता है उसको एपेक्स बोलते हैं। ये इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम है, ये वाला, ठीक है। ये धागे से ये कॉर्डी टेंडनी है, यहाँ पे ये पेपिलरी मसल्स होंगी ऐसे इस तरीके से, ठीक है। ये वेना कावा है जो यहाँ पे एंटर कर रही है इस तरीके से, ठीक है। और ये यहाँ से पल्मोनरी आर्टरी बाहर निकल रही है, इससे बाहर निकल रही है। ये एओर्टा ऐसे करके जो निकलती होती है, ठीक है। एओर्टा से ऐसे कोरोनरी आर्टरी वापस हार्ट में जाती होती है ब्लड देने के लिए। कोरोनरी आर्टरी में अगर प्लाक जम जाए तो उसको हम कैड बोल देते हैं, ठीक है। ये डायग्राम हो जाएगा, ये हो जाएगा। पी वेव क्या रिप्रेजेंट करती है, क्यू आर एस क्या रिप्रेजेंट करती है, टी क्या रिप्रेजेंट करता है, है ना। ये हो जाएगा। देखो देखो यहाँ पे दिखाया हुआ है, एक तो डबल सर्कुलेशन दिखाया हुआ है, एक देखो ये दिखाया हुआ है। आर्टरी में देखो ल्यूमेन कितना छोटा है, देख रहे हो कितना छोटा है, वेन में ल्यूमेन कितना बड़ा है। तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, बताओ इनमें से कौन सी आर्टरी कौन सी वेन है। जिसका ल्यूमेन छोटा आर्टरी, जिसके ल्यूमेन बड़ा वो वेन। वेन में वॉल्व होती है वो यहाँ पे दिखाया नहीं हुआ। फिर कैपिलरी देखो, सिंगल लेयर ऑफ सेल्स, इसको एंडोथीलियम बोलते हैं, स्क्वामस सेल की बनी होती है ये। सबसे अंदर वाली जो लेयर है एंडोथीलियम होती है, इनकी भी सबसे अंदर वाली को एंडोथीलियम बोलते हैं, ट्यूनिका इंटरना भी बोल देते होते हैं। तो ये वाला डायग्राम हो जाएगा, बाकी तो आई डोंट थिंक कोई डायग्राम है। आओ क्वेश्चन करें। 2022, ये, ये डाइजेशन का क्वेश्चन है यार, यहाँ क्या कर रहा है। ये रेस्पिरेशन का क्वेश्चन है, यहाँ क्या कर रहा है। ये करो 2022 का क्वेश्चन, करो करो बेटा, करो करो करो, जल्दी बता दो बेटा। आओ देखते हैं, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढनी है। AVN generates action potential to stimulate atrial contraction. बेटा अगर मुझे एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट करना है तो मेरी ये वाली नोड ऐसे स्टिमुलेट करती है ना एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन, तो एस एन स्टिमुलेट करती है, एवीएन तो करती नहीं। एवीएन तो यहाँ है, एवीएन तो नीचे की साइड है, एवीएन तो यहाँ पे एवी बंडल को देती है सिग्नल, एवी बंडल फिर बंडल इसको बंडल फाइबर्स को, बंडल ब्रांचेस को देता है, फिर पुरकिंजे फाइबर्स को, तो गलत हो गया ना ये। Tricuspid and valve, bicuspid valve open due to pressure exerted by simultaneous contraction of atria.
ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड पहले से ही ओपन होती है, एट्रिया के कॉन्ट्रैक्शन से पहले ही ओपन होती है, याद है जॉइंट डायस्टोल में पहले से ही ओपन होती है वो, गलत हो गया। Blood moves freely from atrial to atrium to ventricle during joint diastole. बेटा एट्रियम से वेंट्रिकल में फ्रीली मूव करता है क्योंकि एवी वॉल्व ओपन होती है यहाँ पे, ये सही स्टेटमेंट है। Increased ventricular pressure causes closing of semilunar valve. Pressure जब वेंट्रिकल में बढ़ता है तो एसएल वॉल्व ओपन हो जाती है, ये गलत है। सो आंसर क्या बन गया? 3। आओ देखें, ब्लड के क्वेश्चन तो हो ही गया, बाकी क्वेश्चन देखते हैं। आ, ये नहीं यार, ओ भाई क्या हो गया, इतने क्वेश्चन ब्लड के, ये कर लेना, बाकी ये भी दे दूँगी, ठीक है। लिम्फ रह गया यार, ओहो लिम्फ रह गया कराना, कोई नहीं, ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में करा दूँगी। चलो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स किसके लिए है? क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स किस चीज के लिए बेटा? वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन के लिए है। सो आंसर ये आ जाएगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन 2019 का क्वेश्चन है, करना एक बार। आपको reduction in size of T wave का मान लो नहीं आता, आपको बाकी तीन तो आते हैं, क्योंकि reduction in size of T wave से क्या होता है आपने एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ, बट जो आता है आप उससे भी क्वेश्चन निकाल सकते हो। आओ देखें, पी वेव जो सबसे पहले होती है वो डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रियम में होती है, के लिए होती है। QRS complex depolarisation of ventricles के लिए होता है। T wave repolarisation of ventricles के लिए होता है। रिपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया के लिए कोई वेव ही नहीं होती है। रिपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया के लिए कोई वेव नहीं होती क्योंकि वो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स के नीचे छुप जाती है। Reduction in size of T wave एक ही बचा, कोरोनरी इस्चीमिया, ये नहीं भी आता होगा तो कोई दिक्कत नहीं, आपका आंसर बन जाएगा। ए का 4, बी का 1, सी का 2, बी का 1, सी का 2 एंड डी का 3, डी का 3। अच्छा ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ ठीक है, सी नहीं होएगा क्योंकि भैया एट्रियल रिपोलराइजेशन के लिए कोई वेव नहीं होती है तो मुझे पता ही है ना। चलो बढ़िया क्वेश्चन था ये, 2019 का क्वेश्चन है। What would be the heart rate of a person if cardiac output is 5 litre? ठीक है, blood volume in ventricles at the end of diastole is 100 ml and at the end of ventricular systole is 50 ml. इसका क्या मीनिंग बना? बेसिकली तुम्हें कह रहा है स्ट्रोक वॉल्यूम खुद निकालो।
निकालना। ये कह रहा है जब वेंट्रिकल रिलैक्स था उसके एंड तक उसमें 100 एम एल ब्लड भर चुका था। अब जब वो कॉन्ट्रैक्ट हो गया बुरी तरीके से तो उसके अंदर सिर्फ 50 एम एल ब्लड रहा। तो भैया 50 एम एल कहाँ गया? ऑब्वियसली 50 एम एल इसने बाहर फेंक दिया। दैट मीन्स ये आपका स्ट्रोक वॉल्यूम है। आपको कार्डियक आउटपुट दिया हुआ है 5000 एम एल, आपको स्ट्रोक वॉल्यूम दिया है 50 एम एल और आपको हार्ट बीट निकालनी है क्योंकि यही फॉर्मूला है cardiac output equal to stroke volume into heart beat. तो आप इसको डिवाइड कर दो 50 से, 100 हार्ट बीट्स प्रति मिनट। समझ में आया कैसे आया ये? किस किस को समझ में आया? किस किस को ये चीज समझ में आई? बेटा ऐसे क्वेश्चन से डरना नहीं है कि क्वेश्चन आ गया तो मैम छोड़ देंगे, नहीं। जब वेंट्रिकल में ब्लड भर रहा है, वेंट्रिकल डायस्टोल है, रिलैक्स्ड है, तो उसमें ब्लड भर रहा है, वो 100 एम एल भरा। जब वेंट्रिकल बुरी तरीके से कॉन्ट्रैक्ट हो गया तो वेंट्रिकल के अंदर सिर्फ 50 एम एल रह गया। तो बेटा 50 एम एल उसने बाहर फेंक दिया ना, तो स्ट्रोक वॉल्यूम निकल गया मेरा। एक बार स्ट्रोक वॉल्यूम निकल गया फिर तो फॉर्मूला से आसान हो गया ना। समझ में आ गया बेटा? बोलो। अरे यार बता दिया करो तुम लोग मुझे मैसेज में अगर नहीं बताओगे तो मुझे कैसे पता चलेगा कि तुम लोगों को समझ में आ गया। दोबारा एक्सप्लेन करूं, इधर आओ सुनो। ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि कार्डियक आउटपुट 5000 एम एल है, ये तो उसने खुद ही बताया 5 लीटर है, ये बताया क्वेश्चन में दिया हुआ है। फिर क्वेश्चन में ये दिखा हुआ है कि जब वेंट्रिकुलर डायस्टोल है, डायस्टोल मतलब रिलैक्सेशन है, ठीक है। रिलैक्सेशन कब होती है? एक तो जॉइंट डायस्टोल में पूरा वेंट्रिकल रिलैक्स्ड है, फिर एट्रियल सिस्टोल के टाइम भी वेंट्रिकल रिलैक्स्ड है, तो उसमें 100 एम एल ब्लड भर गया, यहां ऊपर तक भर गया। फिर जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो गया बुरी तरीके से, तो उसमें सिर्फ 50 एम एल ब्लड रह गया। तो बेटा कॉन्ट्रैक्ट होने से पहले 100 एम एल था, कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद इसमें 50 एम एल बचा। दैट मीन्स कॉन्ट्रैक्ट होने से काफी ब्लड बाहर फेंक दिया इसने। तो जितना ब्लड इसने बाहर फेंका वही तो स्ट्रोक वॉल्यूम होता है। स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है? स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है? Amount of blood thrown out by each ventricle during a cardiac cycle. Amount of blood thrown out by each ventricle during cardiac cycle. तो बेटा जब पहले 100 एम एल था, जब पिचक गया तो पच-, अंदर 50 ही रह गया, दैट मीन्स 50 एम एल बाहर फेंक दिया ना, तो ये मुझे अपना स्ट्रोक वॉल्यूम मिल गया। फॉर्मूला क्या होता है? Cardiac output equal to stroke volume into heart beat. Heart beat निकालनी है, कार्डियक आउटपुट मुझे दिया हुआ है क्वेश्चन में 5000 एम एल, 5 लीटर मतलब 5000 एम एल। स्ट्रोक वॉल्यूम मुझे दिया हुआ है एम एल में कितना, अब मैंने निकाल लिया 50 एम एल इंटू हार्ट बीट। तो हार्ट बीट को करने के लिए इसको यहाँ से डिवाइड कर दूंगी, डिवाइड करूंगी तो यहाँ पे मेरे को 100 आ जाएगा आंसर। समझ में आया?
समझ में आया बेटा? बता दो बेटा, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है और ये मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। चलो बताओ option. Right ventricle pulmonary artery के बीच में, bicuspid left left tricuspid right right, है ना? निकाल लो आंसर। चलो 2015, कार्डियक साइकिल में सेकंड साउंड कब आती है? मैंने आपको कहा फर्स्ट साउंड होती है लब, सेकंड साउंड होती है डब। और मैंने आपको ये भी कहा कि ये जो साउंड्स हैं ये सिर्फ क्लोजिंग ऑफ वॉल्व से आती हैं, कभी भी वॉल्व खुलने से आवाज नहीं आएगी, वॉल्व क्लोज होने से आवाज आएगी। तो मुझे बताओ ये किसके बंद होने से आती है, ये किसके बंद होने से आती है? ये आती है एवी वॉल्व के क्लोज होने से, ये आती है सेमिल्यूनर वॉल्व के क्लोज होने से। अब देखते हैं, पहले मेरे को इसका इसमें आंसर मिल गया। ओपन अप से तो कोई आती नहीं, सेमिल्यूनर वॉल्व के क्लोज होने से, semilunar valve close down after blood flows into blood vessels, ये आंसर बनेगा मेरा। Ventricle walls vibrate due to gushing in blood from atria, नहीं बेटा। एवी नोड रिसीव्स, नहीं बेटा, तो आंसर मेरा डी बन जाएगा। दिल की आवाजें नो, ये वॉल्व बंद होने से आती है। पहली आवाज एवी वॉल्व बंद होने से आती है जो वेंट्रिकुलर सिस्टोल के स्टार्टिंग में होता है। दूसरी आवाज एसएल नोड के बंद होने से आती है जो वेंट्रिकुलर सिस्टोल के एंड में होता है। मतलब दोनों आवाज में 0.3 सेकंड्स का फर्क है, लब और डब के बीच में 0.3 सेकंड्स का डिफरेंस है। ठीक है बेटा, समझ में आ गया? चलो next question 2015, blood pressure in mammalian aorta. Aorta कहां से निकल रही है? ये एट्रियम है, ये वेंट्रिकल्स है, ये, अ, अ, राइट वेंट्रिकल है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है। एओर्टा यहां लगा हुआ है, तो एओर्टा के अंदर सबसे ज्यादा प्रेशर कब आएगा बताओ, बताओ बेटा।
पीडीएफ डाल दूंगी बेटा मैं। हाँ, लब और डब के बीच में पॉइंट थ्री का, डब और लब के बीच में पॉइंट फाइव का। सही कह रहे हो आप। जब बेटा लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तभी सबसे ज्यादा ब्लड इसमें आएगा, तो आंसर होना चाहिए मेरा systole of left ventricle. P wave क्या रिप्रेजेंट करता है बताओ तो? अभी मॉक में और इंप्रूव होंगे विनीत आपके। आप कह रहे हो अभी आपके 540 आ रहे हैं, आप neet में अच्छा, पहली बात तो आप neet में अच्छा करोगे, दूसरा आपके मॉक में अभी और इंप्रूव होंगे, और रिविजन्स करो। ये क्या है? Beginning of systole, end of systole, contraction of both atria, initiation of ventricular contraction. देखो सही आंसर है depolarisation of atria, but depolarisation of atria का ऑप्शन ही नहीं है, तो मुझे लगता है उससे बेटर ऑप्शन तो ये, मतलब उससे उसके बाद तो ऑप्शन यही बनता है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रिया, है ना। अच्छा मुझे ये बताओ, तुम लोगों को अभी लग रहा है कि ये चैप्टर आ गया है? पहले चैप्टर में हमने ब्लड किया, ब्लड की कॉम्पोजिशन करी, ए बी ब्लड ग्रुप किया, आर एच एंटीजन किया, ठीक है, क्लॉटिंग किया, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस किया, फिर हमने हार्ट किया, हार्ट का स्ट्रक्चर किया, नोडल टिश्यू किया, कार्डियक साइकिल किया, ईसीजी किया, फिर डिसऑर्डर्स किए हमने। फिर मैंने तुम्हें थोड़ा सा और बताया कि भैया बाकी और एनिमल किंगडम में क्या क्या होता है, ठीक है। फिर मैंने तुम्हें थोड़ा सा आर्टरीज और वेन्स के बारे में बताया। आर्टरीज से अवे फ्रॉम हार्ट जाता है, वेन से वापस आता है हार्ट में, बस ये याद रखना है। वेन्स का ल्यूमेन बड़ा होता है, आर्टरीज का छोटा होता है। तुम लोगों को ये चैप्टर कंट्रोल में आ गया है? आप लोगों के मुंह से मैं सुनना चाहती हूँ कि ये चैप्टर आपके कंट्रोल में आ गया है। Bundle of His is a part which of the following organs, कहाँ पे मिलता है बंडल ऑफ हिज? ओहो, इतना आसान क्वेश्चन, बताओ क्या ये चैप्टर आपको आ गया है? इसमें से कौन सा करेक्ट इंटरप्रिटेशन है? 2011 क्वेश्चन है बेटा, बताओ चैप्टर अच्छे से आ गया है? एक बार इसको ए आज सोने से पहले एक बार रिवीजन मार लेना, तुम देखो क्या मक्खन मलाई हो जाएगा चैप्टर। थोड़े क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना अगर नहीं किए तो। One complete pulse, complex QRS, peak T, initiation of total cardiac, total cardiac तो कॉन्ट्रैक्शन ही नहीं होता। Peak P and peak R together, systolic and diastolic blood pressures. Peak P, initiation of left atrial contraction only. P, systolic and diastolic pressure.
नहीं, गलत है। इससे तो कोई प्रेशर ही नहीं आता ना, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन से कोई प्रेशर ही नहीं आता। इससे सिस्टोलिक प्रेशर आता है क्योंकि क्यूआरएस से वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो सिस्टोलिक प्रेशर आता है। टी वेव से वेंट्रिकल रिलैक्स करते हैं, जब वेंट्रिकल रिलैक्स करते हैं तो डायस्टोलिक प्रेशर आता है। इससे सिस्टोलिक, इससे डायस्टोलिक, तो पी एंड आर तो नहीं है। तो सबसे सही आंसर इसमें यही है, complex QRS one complete pulse. ठीक है, पल्स क्या होती है? जैसे आपकी हार्ट बीट होती है, सेम आपके यहाँ पे नजर आती है ना, पल्स होती है। सी तो गलत ही है ना बेटा। चलो और क्वेश्चंस नहीं है मेरे पास। आ, इसके क्वेश्चन प्रैक्टिस मैं आपको करा सकती हूँ स्पेशल क्लास में। मैं स्पेशल क्लास लगा के आप लोगों को मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पे उसका लिंक दे दूंगी। स्पेशल क्लासेस सभी के लिए फ्री होती हैं। आपको वो क्वेश्चन प्रैक्टिस करने आना है अपनी बेटर बायो की तैयारी करने के लिए 2023 के लिए। अभी भी हमारे पास 20-25 दिन है, we can do lot of things. तो डरने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग बस पढ़ते रहिए, साथ में रहिए, पढ़ाई करते रहिए। ठीक है, आप लोगों को क्या करना है, ritu rattewal ऑफिशियल करके टेलीग्राम चैनल है, उस पर 97,000 बच्चे हैं, वहाँ ज्वाइन कर लो। इसका मैं पीडीएफ वहाँ डाल दूंगी और क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए मैं एक फ्री क्लास लगाऊंगी, स्पेशल क्लास। आपको उस क्लास में आना है और वहाँ पे हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे एनसीईआरटी बेस्ड। ठीक है जी, चलिए थैंक यू सो मच। 2024 का बैच मैं जल्द, जल्दी ही लॉन्च कर दूंगी, ऑफलाइन में भी और ऑनलाइन में भी। और मैं उसके बारे में, उसके प्राइसेस, उसका टाइमिंग, उसका ड्यूरेशन सब कुछ अनाउंस कर दूंगी। उसमें आपको क्या आप एक्सेस कर सकते हो, क्या चीज़ नहीं एक्सेस कर सकते, क्या आपको फैसिलिटीज़ उसमें अवेलेबल होंगी, everything I will announce soon. Best of luck, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। मैं आपसे जल्दी ही मिलूंगी। Thank you, bye.